आपका स्वागत है इस वैबिनार में आशा करता हूं कि आप पौन रूप से स्वस्थ होंगे और अब हम शुरू करते हैं इस खोबसूरत जर्नी को एक बहतर लेवल पर ले जाने के लिए अपनी लाइफ को यह वैबिनार सिर्फ आपको नोलिज नहीं देगा बलकि आपको एक ट्रांसफॉर्मिशन की स्किल भी आइ मिन ट्रांसफॉर्मिशन की बहुत सारी स्किल भी सिखा रहा होगा इसलिए आप मेरे साथ जुड़े रहिएगा आपका सवाल हो सकता है पहला है कि वह यह किसके लिए है तो आप यूं समझेए हम सब के पास एक खास टूल है या मशीन है या आप कहें सपोर्ट सिस्टम है जिसका नाम है हमारा माइंड और उस माइंड में भी हमारे ब्रेंड यह की इसलिए जिनको हम नियोरॉंस कहते हैं यानि के हमारा माइंड किस तरह से यह माइंड काम करता है मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूंगा तो यह स्टुडेंट्स के लिए यूथ के लिए खापल्स के लिए और आप कह सकते हैं किicamente ये वी कह सकते हैं कि उन इंडिविज् इशूज हैं जैसे डिप्रेशन एंग्जाइटी है ठीक है ना OCD है पैनिक अटेक है फिलियोर है प्रोकरेस्टिनेशन है साइको सोमेटिक डिजीज है या फिर ओटो इम्यून डिसोडर है जो भी चीज आप यह मानते हैं कि आपके माइंड से आपकी लाइफ में भावित हो रही है और आप चाहते हैं कि आप अपने माइंड को एक नए तरीके से चलाना सीखे तो यह आपके लिए है हमारे पास बहुत सारे इशू है आज हम दुनिया के वर्ल्ड कैपिटल बन चुके हैं डिजीज के अस्थमा के टैंसर के डाइबिटीज के और यह समझ ज्यादा बिकने वाली दवाईयां एंग्जाइटी की हैं डिप्रेसन की हैं नीद ना आनी की हैं और हम वही देशते जहां पर खुशियां ही खुशियां थी आकिर कहां गड़बड़ हो गई अगर आज आप देखें हमारी स्टुडेंट्स सबसे ज्यादा स्ट्रेस में इंग्जाइटी घरगर की काहनी बन गई है अगर आप चाहते हैं कि आप अपने परिवार को century से बचाएं और चाहते क्या हैं अगर यह सिम्टम हमारी लाइफ में आ जाएं यह विमारी आ जाएंग ति तो क्या मीनिंग रह जाता है सफलता का, क्या मीनिंग रह जाता है रिष्टों का, क्या मीनिंग रह जाता है और बाकी चीजों का, अगर हमारे पास हमारी emotional और mental power ठीक नहीं है और हम शारेरी ग्रूप से बीमार हैं तो, यही मैं आपके साथ कहने जा रहा हूँ. आज हम कुछ विशेश बात करेंगे और वो बाते क्या होंगी, मैं आपके साथ share कर रहा हूँ, लेकिन कुछ एक rules, मेरी तरफ से technology is okay, आप अपना धियान रखेगा अपने net का, बीच में मैं कोई सवाल नहीं लूँगा, हाँ, आपके हर एक सवाल का मैं जवाब दूँगा, च और आपके परिवार को कुछ टेक्निक सिखा दूँ, ताकि आप लगे कितनी चीजें बदल सकती हैं लाइफ में, ठीक है ना, हर एक सवाल का जवाब दूँगा, और अगर आप कहीं ऐसी जगे बैटे हैं, जहांपर disturbance हैं, तो उस disturbance को तुछा solve कर लें, बीच में मैं आपके message नहीं पढ़ोगा, जब मैं आप से कुछ सवालों का जवाब मांगोगा, तब message करिएगा, अब आप enjoy करिए मेरे साथ, बस मैं कई बार आप से इतना ही पूछूँगा कि अब कितने इसका सवाल का जवाब क्या रहा है, जब मैं आपको technique कराऊंगा, या फिर आपका involvement कितना है, मैं पूछूँगा, is that right, तो तयार हैं आप, अगर आप तयार हैं तो अब एक टाइप करें, एक बार लिखें है, आई, टाइप करें, आई, वैन इफ यू आरेडी, और मैं शुरू कर रहा हूँ अब अपनी technique, I mean अपना session आप के लिए, हर चीज दिल खोल के दूँगा हर चीज आपको दिल खोल कर दूँगा, आप भी दिल खोल कर लिजेगा, thank you very much for responding, एक चीज और मैं बता रहा हूँ, इस webinar के साथ साथ, मैं आगे की मेरी अपनी workshop के बारे में भी बताऊंगा, you could be the part of that also, तैकि आप एक नए level पर ले जाएं, अपने आपको, लेकिन यहापर म मिलने जा रही हैं, वो रही यह चीज़ें, आज आपको सबसे पहले, मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि कैसे आप अपने subconscious mind को समझेगे, सबसे बड़ी important चीज़ है यह आपकी life की, अगर आप एक student है, तो भी आपको चाहिए, business man है और आप अपने पैसे को बढ़ाना चाह होगा, खीक है न, और अगर आपको कोई बीमारी है, mental emotional challenge है, phobia है, panic attack है, OCD, obsessive behavior है, addiction है, insomnia है, procrastination है, societal thoughts आ रहे हैं, तो आपको यह subconscious को समझना होगा, और मैं समझाने के लिए तयार हूँ, आप भी तयार हैं, दोसी चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूँगा, कि NLP के आपके magic क्या क्या हो सकते हैं, आपके life में, अब यह NLP क्या है, मैं यही से बता देता हूँ, इसमें तीन लेटर है, NLP, N का मतलब है neuro, इसे समझ लिजेगा, जब आप पैदा होते हैं, तो आपके पास 80 billion brain cells होती हैं, कितनी, आठ के बाद 10-0 लगते हैं, 80 billion, और यह brain cells को neuron कहते हैं, और इनका एक network बन जाता है पूरे mind और body में, एक थोट आपके mind में, यानि कि brain cell को मिलता है, उसमें current बहता है, neurotransmitter कहते हैं उनको, और वो current पूरी body में पता चल जाता है, एक थोट आया नहीं कि आपके neuron ने उस थोट को पकड़ा और आपके heartbeat बढ़ा दी, एक थोट आया न कि लोग suicide करने चल देते हैं, तो यह हम neuro की बात करेंगे, इनी neurons की, दूसरा वड़या elf और linguistic, आखिर यह neurons किस तरह की language बोलते हैं, या फिर हम जो भी language बोलते हैं, उससे यह कैसे प्रभावित होते हैं, तो आगे से यह मत बोलिए, मेरे तो कंदे ही तूट गये हैं, याद र दिये तो जल्दी ही आपको गुटनों में दर्द और इर्यूमें टाइड अर्थराइटी सा सकती है, मेरी छाती पर पहाड रखा है, अगर आपने यह बोल दिया, तो हो सकता है कि छाती पर अभी भी आपको anxiety का आभास हो रहा हूँ, और अगर आपने यह बोल दिया, दिल जलता है तो जलने दे, तो भीया समझ लीजेगा, अदरवाइज मत लीजेगा, यह reality तो यह ही है, अगर आप सीगल बरने की किताब पढ़ें, जो MD हैं और इन्होंने किताब लिखी, Miracle Medicine, तो उन्होंने कहा कि जो शब्द आप बोल रहे हैं, वो directly आपके neuron सुन रहे हैं, और अगर आप यह कह रहे हैं कि दिल जलता है, तो जलने दे, तो जल्दे ही आपको दिल के उपर burning sensation आएंगी, और यह दिल बहुत खत्रे में चला जाएगा, यह reality है, तो language को संभाल कर बोलिएगा, यहाँ पर PB आता है, P for programming, आप कोई भी ऐसी programming ना करें mind के लिए, जो उसे फिर निकालनी मुश्किल हो जाए, कई बार हम programming कर लेते हैं, गुस्से में रहने की, फोबिया में रहने की, बीमारियों को attract करने की, ध्यान से सुनिएगा sentence, बीमारी आपके पास आती नहीं है, यह attract की जाती है, इन्हें बुलावा भेजा जाता है, anxiety, depression, OCD, addiction, यह सब बुलाए हुए symptoms हैं, और हम इनको program कर लेते हैं, उसी तरह से programming हो जाती है, जैसे हम गाड़ी चलाना program कर लेते हैं, अपने mind और body में, उसी तरह से हम इसको कर लेते हैं, program, NLP का मतलब हो गया, Neuro Linguistic Programming, एक ऐसी science, जो आपके mind को, आपकी body को, आपके nervous system को, आपके dose chemical को, dopamine, oxygen, serotonin, endorphins, आपके cortisol को, आपकी pituitry, hypothalamus, adrenal gland को, चलाने के लिए बनी हैं, यह आपके mind का पूरी तरह से complete manual है, आप एक खूबसूरत कार ले आए अपने घर के लिए, या एक computer ले आए, या कोई एक machine ले आए, और उसके साथ एक किताब भी मिली थे कि यह पढ़ना है आपको, और आपने उसे नहीं पढ़ा, और वो गाड़ी आपके पास करोड़ो रुपे की थी, लेकिन एक जगए खड़ी है क्योंकि आप उसे चलाना नहीं सीख पाए, यह समझे लोगों के पास एक तिजोरी होती ह है दोस्तों, और इस तिजोरी में करोड़ो रुपे हैं, पर इस तिजोरी को खोलने के लिए कभी हम छोटी सी जहमत नहीं उठाते, छोटा सा एक एफ़र्ट नहीं लेते, और यह तिजोरी बंद की बंद रहती है, और इस तिजोरी को अगर हम खोल लेते तो अर्बो पे हमें मिल जाते, पर हम यह मान लेते हैं, कि नहीं नहीं, जितना भी पैसा है, इस तिजोरी के बाहर ही है दुनिया में, और हम दिन भर काम करते हैं, मैनत करते हैं, मांगते हैं काम चलाने के लिए, पर इस तिजोरी को नहीं खोलते हैं, इसलिए जरूरी है कि आप NLP समझ सारी डिजीज सारी लिखराओं में सिवायत थोड़ी सी जो आपकी लोकल डिजीज है या एक्सिडेंट है अगर देखे तो सारी डिजीज या तो ओटो इम्यून है या साइको सॉमेटिक है इसका सिंप्ली मीनिंग है कि आपके यह सब मैं आपके माइंड से शुरू होती है मै आज आपके साथ शेयर करूगा सबसे पहले इनर वैलनेस को कितने लोग चाहते हैं कि उनके पास मानसिक इंटरनल या भावनातमक शांती वैलनेस मिले हमारे पास कई बार रिवेंज भरा होता है गिल्ट भरी होती है अनवर्दीनेस भरी होती है हमारे अंदर शेम गिल्ट बर्य होती है कहने का मतलब हमारे पास अन्वांटिड ट्रोमाज भरे होते हैं लाइफ के और ये ट्रोमाज हमारे सारे के सारे एपिनेस कैमिकल को डोज कैमिकल को डॉपामइन, ऑक्सीटोसिं, सेरोटेनन فसू को बंद कर दे हैं जैसे ही उनके तनाव को और उनके सबकुंशिस को एनलपी के द्वारा हील किया गया उनकी पास की पेंफुल मैमोरी को अटाया गया तो उनका कद फिर बढ़ने लगा जब उमर होती है जब तक कद बढ़ने की शायद बीज किस तक तो हमारा है मीन हाइट बढ़ती रहती ह नॉर्मल आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि किस तरह से आप अपने माइंड से तीन या चाट टेक्निक तीन तो मिनिममन दोंगा मैं आपको धन के लिए भी यानिके मैं आपको एनलपी की टेक्निक सिखाऊंगा जो 27 सालों से मैं लोगों को सिखा रहा हूं उन में से क पर आएगा तो सिंगर्स करना पड़ेगा मैनत करनी पड़ेगी तो हमने सोज़ा भाई मैनत का मतलब यही होता है कि सड़क पर समान बेचो कभी इदर जाओ कभी उदर जाओ तो हम ऐसे ही करते रहे लेकिन जिस दिन पर चला कि नहीं यह तो आपकी क्रियेटिविटी है और आपके पास एक इस बात को जियान से सुनियेगा जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं आप एक टर्म को नोट कर लिजेगा उसको हम आर एस कहते हैं आर एस को कभी गूगल करिएगा आप चौक जाएंगे कि जो चीज़ आप हैं मुझे और आपको आटवी किलास में पढ़ तो आपके ब्रेन के ऊपर एक मसल्स का एक पार्ट है जिसे हम आर एस फैक्टर कहते हैं यह मैडिकल साइंस है कभी भी गूगल कर लिजेगा और यह आर एस जो सिस्टम है फिक फैक्टर है यह इगनाइट हो जाता है यह जागरित हो जाता है और आप इमीडियेटली युनि कर देंगे जो आपने अपने माइंड को दिया है आपने क्या मुझे धन चाहिए तो आर एस फैक्टर को पहले आपको इगनाइट करना था आपके कान वो आवाजे सुनेंगे जो आपको आपके लक्षों तक पहुंचाएगी अपॉर्चुनेटी तक चाह वो हैल्थ किये च कर चिला रहा होगा ठीक है ना जो बहस चल रही होगी चलो से देखते हैं क्योंकि आर एस फैक्टर आपका इगनाइट नहीं हुआ कई बार हम इदर उदर की बातों में ज्यादा समय बिताते हैं नहीं कि अपने लक्षों के लिए क्योंकि हमने अपने आरेस फैक्टर को कभ बाइदा मेडिकल साइंस एंड क्वांटम हीलिंग क्वांटम फिजिक्स तीसरी चीज मैं आपको दोंगा व्यू कैन बिजनेस बिल्ड यूर बिजनेस एट ने लेवल कितने लोग अगर वो बिजनेस वाले यहां पर बैटे हैं तो आप अपने बिजनेस को कैसे एक नए ल बन कर शुरू कर रहा हूं फ्रेंड्स पहले टॉपिक से कि मैं अपने सबकुंशिस माइंड को कैसे समझे लेकिन उससे पहले आप निश्चित रूप से कही लोग मुझे पहली बार सुन रहे होंगे कही लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को देखा होगा जहां पर सेंक इसको ये डारेक्ट आमने सामने से कहिएगा जहां पर उसमें से मैं अपने टैन ताउजन से अधिक सिगनेचर प्रोग्रेम को अब तक दे चुका हूं ट्रेंड कर चुका हूं दस हजार में से फिफ्टी परसेंट लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने शूद को रिजूल्व लिए लेकिन पांच जार के करीब ऐसे लोग हैं जिन्होंने खुद के लिए भी हैल्प करी है और वो इससे पैसा भी कमा रहे हैं मैं गर्व के साथ कह सकता हूं कि मेरे स्टूडेंट ने एनलपी सीख कर आब वो दिल्ली के स्कूलों में हैपिनेस जो किलासिस चल रही हैं पूरे दिल्ली के स्कूल्स में उन्हीं की आवाज सुनाई जाती है उन्हीं होई एनलपी की टेक्निक महां पर दे रहे हैं बच्चों को और यह मेरे लिए गर्व की बात है और ऐसे कई लोग है जिन्होंने कोर्स बना कर अपने डूरिंग पैंडेमिक लोगों की हेल्प कर और अपने लिए भी कितना पैसा कमाया वन ओफ दे ट्रेनर हैं में अर्ण मोर दन टू करोड़ रूपीज बाइग इविंग था स्किल्स तो पिपल इसे बिग मार्केट ऐसे लोग पूरे मैं कहता हूं कि कई देशों में जो हिंदी भाशी लोग हैं महां पर काम कर रहे हैं पांच किताबे मैंने लिखी हैं और इस समय जब आप मुझे यूट्यूब पर सुन रहे हैं तो यहां पर 477,000 यूट्यूब सब्सक्राइब है पर यह भी 480 यानि के 4,80,000 हो चुके हैं इस मॉमेंट पर गूगल पर मेरे 1200 से ज्यादा रिवियू हैं किसी भी ट्रांसफोर चलेगा कि मैं कितनी हल्प कर रहा हूं लोगों की और यूनिवर्स ने मुझे यह मौका दिया है 4.9 की रेटिंग है वहां पर और फेस्बुक पर भी 350 से ज्यादा रिवियू हैं शुरू करता हूं फ्रेंड्स मैं मेरे बारे में गर आप उपर देखें इस न्यूजपेपर की किलिप को तो संडे फर्वरी वन 2004 में हिंदुस्तान टाइंस ने मेरे बारे में रिखा था टीशिंग दा माइंड टुगो इन राइड डिरेक्शन वह आदमी जो माइंड को सिखाता है कि कैसे राइड डिरेक्शन में जाए 17 साल पहले 17 नहीं 18 हो गए 18 अठारा एंड हैं यह मेरी एनलपी की गिलिम्सिस हैं जहां पर हजारों लोगों को मैंने एक एक साथ बैठा कर एक मैजिकल ट्रांसफॉर्मिशन दिया है बिल्कुल हाउस फुल मेरे सेमिनार्स चले हैं पैंडेमिक तक अब फिर हम शायद शुरू करेंगे यह मेरी कुछ एक गिलिम्सिस हैं जहां पर मैंने 5 डे वक्शोप दी हैं 14 डे वक्शोप दी हैं और लोगों को पूरी तरह से हेल्प किया है कि वो कि तरह से आगे बढ़ करते हैं पहली चीज़ है कि हम कैसे अपने सबकोश्यस को समझें प्रोपरले यह सबकूश्यस कैसे काम करता है कैसे हमारे ब्रेइन ≜ काम करतीredit कैसे हमारे सफसाध्प अनुबाफ बनते हैं अपने इंटरनल एक्स्पिरियंस बनते हैं कैसे बिमारिया बनती हैं कैसे बिमारिया बनती हैं कैसे हमारा इंटरनल वर्ल्ड बनता या बिगड़ता या उजड़ता हैं कैसे हम फेल होते हैं कैसे हम पास होते हैं जीवन में कैसे खुशे आती हैं कैसे द इस्यूज खड़े हैं पहला इस्यूज देखेगा स्टूडेंट एड यूद का आज मैंने बताया था कि स्टूडेंट्स के पास अनलिमिटिट इस्ट्रेस है हर तीसरा बच्छा स्कूलों में अन्वांटिड वाइलेंस का सिकार हो उनके अंदर वाइलेंस के पैटर्न आने लगे उनकी एंपैथिक हतम और यह पढ़ाई के लिए पेरेंट्स के लिए इस्ट्रेंजर्स के लिए वह लीस्ट सुनते हैं आप पेरेंट्स की वह एडिक्शन की तरफ बढ़ते जा रहे हैं अपने डिजिटल वर्ल्ड में और आप यह सोच रहे हैं कि अभी भी हम उनके साथ देर कर सकते हैं अगर आप यह मानते हैं तो गलत कर रहे हैं और इसे आप ही ठीक कर सकते हैं अपने आप कुछ नहीं ठीक होगा क्योंकि वह पैटरन उनके माइंड के अंदर डीपली जा रहे हैं मैं आपकी हल्प कर सकता हूं मेरी वक्शोप में जुड़े रहीएगा यूद के साथ बड़ी प्रोब्लम है इंडिया में बहुत कम पार्ट है यूद का बहुत ही छोटा था पार्ट है किसी भी इनिवस्टी में जाके देखिएगा जहां पर हजारों स्टूडेंट में से एक या दो गोल औरिंटेड मिलेगा वरना सब पूरी तरह से उन्हें य और एवरी डे हम डिस असोशेशन में जी रहे हैं एंट्रेपर्नियोर्स और बिजनेस परसंस की हालत यह है कि वो किसी आइडिया को लेकर उन्होंने सोचा था कि वो एक बड़े बिजनेस को पैदा करेंगे खूब फ्रिडम होगी समय की और फिर उनका बिजनेस देरे देर और उनकी मानसिक स्टेट ऐसे बिगड़ती है कि बिजनेस सिर्फ एर सिर्फ मनी इटिंग डेविल बन जाता और समय भी उनके पास नहीं रहता आपने देखा ना हिंदुस्तान का जो वारेन बफे कहा जा सकता है जिस आदमी को वी लोश्ट हिम टूडे अट दे एज अज ये एज तो यंग एज है बट वी डूनोट नो कि वो कितनी स्ट्रेस से जी रहे हैं हम बाहर तो देख रहे हैं दुनिया को कि देखो इसके पास इतना पैसा है इसके पास ये कार है पर हम अंदर से कितने खोकले होते जा रहे हैं क्या हम अपने आने वाली पीडी को या अप ग्रियन का शिकार था जब मैं पढ़ाई छोड़ चुका था क्योंकि मुझे पैप्टिकल सर हो गया था जब मुझे आर्थ्राइट आई मिन डियो मेटाइड एर्थ्राइट इस गठिया भाई होगे और एक डॉक्टर ने काया मुझे वेस्टन यूपी के कि तुम कभी चल न करेंगे कि मैंने चौतिस साल की उमर में एनलपी सीखी मेरे पास पैसा भी नहीं था करियर भी नहीं था एंग्जाइटी बढ़ चुकी थी लेकिन फिर भी जितने भी मेरे पार रिसोर्सिस थे उनको मैंने बेचा इस टेकनिक को सीखना शुरू किया विदिन फ्यू मन्स मै ने अपने आपको हील कर लिया आज 27 साल हो गए ना तो माइग्रेन मुझे हुआ ना माइग्रेन से उस समय जो और बहुत सारी प्रोब्लम थी के पैप्टिकल सर मुझे नहीं हुए एसीडिटी तक नहीं होती और मैं 12-15 घंटे अभी भी खड़ा रह सकता हूं मेरी वक्षो 63 मैं इस समय 63 पर हूं एज के और मैं यह मानता हूं कि अभी तो मेरे पास और 57 साल बाकी हैं उसी तरह से मजे के कहने का मतलब यह है कि मैं आपको आज भी बता रहा हूं कि आप छोटी सी कला सीक लिजेगा लेकिन रिजल्ट बढ़े आएंगे इस मॉल इस बिग और कि कि तरफ ले जाती है कभी कि तरफ ले जाती हार्ट में कभी किसी और चीज़ की तरफ कभी यही हमारी एडिक्षन बन जाते हैं कभी यही पैनिक अटेक बन जाती है इंडिवीज़ुल्स की प्रोबlements यह जह है घर गर में इस्ट्रेस डिप्रेसन एंगजाइट इस ऐसा लगता है कि हम कमा रहे हैं पड़ी मेनत से और खो रहे हैं सिर्फ अपनी एंग्जाइटी पर और अपने डिप्रेशन के दवाईयों पर आप इनसे बाहर आ दिखाऊंगा कि देखिए आप अपने जीवन को बदल सकते हैं लेकिन जो मेरी वक्षोप होगी इसके बाद मैं उसमें आपको इन्वाइट करूंगा कि बदल यह अपने आपको और वो भी गरंटी के साथ नहीं बदले नहीं बदल पाया मैं आपको तो मैं आपको कुछ गरं सबसे ज्यादा हसाने वाले व Ikthika क zdrowe कえば चालेस रूडोरहां के रिक्स प्रगेशन और को नहीं किया प्योरिफिकेशन रही किया हमने आज तक अपने हाट कंचेस को नहीं समझा हाट के उपर जो हमारी सेल्स होती हैं जिनको हम आई AC cell कहते हैं intrinsic adrogenic cardiac cells उनके अंदर emotion कैसे चलती है वो emotion vagus cells vagus nerve के दौरा हमारे mind तक कैसे आती है और mind को वो कैसे तितर बितर कर सकती है और mind का एक थोट हमारे heart को कैसे तितर बितर कर सकता है और ये दोनों मिलकर पूरी body की cell के अंदर जो 60 trillion cells है उसमें एक cell के अंदर हर second ध्यान से सुनिएगा हर cell के अंदर हर एक second एक लाख chemical reaction चलती है ये medical science जानती है एक थोट आपकी 60 trillion cells को उनके अंदर चलती हुई एक लाख रसाइनिक क्रियाओं को disturb कर देता है एक थोट आपके DNA को बदल देता है कभी epigenetics या biology of belief पढ़िएगा जब मुझे मेरी बीमारियों का पता चला डॉक्टर ने कहा माईग्रेन नहीं जाएगा लाइब से एक डॉक्टर ने कहा ये पैप्टिकल सर बार-बार आएगा और अगर तुम MSC करे उस समय मैं यूनिवस्टी का student था अगर तुमने MSC continue की और ये फट गया तो फिर आपको कोई भी ने बचा पाएगा तीसरे डॉक्टर ने कहा कि ये रियूमेटर अर्थराइटिस के भी ठीक नहीं होती बाल किरने शुरू हो गए एंग्जाइटी हब से जादा complete अंधेरा जीवन के सामने और जब मैं NLP को सीखा और उस दिर के बाद तो मैंने अपने लाइफ के परपस को ले लिया यद पी 34 साल की उमर में मैंने NLP सीख के अपने आपको हील किया 35 साल की उमर में मैंने ट्रेनिंग देने शुरू कर दी छोटी बड़ी लोगों को फिरी में बठाय करता था यार तुम्हें चलो कॉफी पिलाओंगा चाय पिलाओंगा और तुम्हें हील करके दिखाओंगा magically उसके बाद ये एक mission बन गया at the age of 37 मैंने एक स्कूल शुरू किया माइंड से ही और मेरे हमारे पास तीन चीजे नहीं थी पैसा नहीं था जगे नहीं थी और इसकूल कैसे चलता है सीवीए सिकेंडर यह नहीं मालूम था आज वह स्कूल अपने एरिया का नंबर वन है कभी भी आप Google कर सकते हैं माई सेंग वैरे सिंपल जहां पर हमारे पास कुछ भी नहीं था वहां पर ऐसा लग रहा था कि यार यह माइंड है क्या है और आज मैं इसी परपस को जी रहा हूं आपको मजा ना आए आपको लगे यार मैं सब जानता हूं आप कभी भी वैबिनार को छोड़ सकते हैं लेकिन अगर लास तक जुड़ेंगे तो मैं आपके परिवार के लिए कुछ आपको गिफ्ट जरूर दूँगा जो मैसेज आपको दुनिया से मिलेंगे इस वैबिनार के बाहर उससे बेतर तो मैसेज मैं आपको जरूर दूँगा ये तो फैक्ट है तो बने रहीएगा तो फ्रेंड चले शुरू करते हैं कि हम अपनी जिन्दगी में जीते कैसे हैं ये मैं और आप हैं सामने जो आप पिक्चर देख रहे हैं स्क्रीन पर यद भी मैं और आप इससे तो स्मार्ट हैं लेकिन ये प्रतिकात्मक्ख है ये सिर्फ सिंबोलिक है और यहां पर दिखाया गया है रिवल रियल इवेंट जब से हम पैदा होते हैं हमारी जिन्दगी में एक चीज़ चलती है हुए इवेंट जब भी आप पैदा होते हैं तो पहली इवेंट जो कैपेसिटी है वो बैसी जीबी है और असी बिलियन है और यह आगे भी बनते रहते हैं इतनी बड़ी मेमोरी के आप इस मास्टर है पुरा नेटवर्क फैला हुआ है इन नियूरोंस का कितना छे अजार शहरों को इलक्रिफाई करने के लिए जितने तारों की जितनी लं इम्यूनिटी डव्यूबी सी जो चल रहे है ना डव्यूबी सी वाइट बलड सेल्स महाँ पर भी इम्यूनिटी जा रही है आप महाँ पर भी एक दम से थोड़ चला जाता है समझ गए इतना बड़ा नेटवर्क के आप मालिक हैं इतनी पोटेंशल है आपके अंदर आप कह रहे हैं कि दी मेरे पर दो चार करोड रुपे नहीं कमाई जा रहे हैं मैं इस चोटी सी बिमारी को ठीक नहीं कर रहा हूं जिसका माई ग्रेन है इसका मदलब यह है कि आपको हट्डिया बदल जाती हैं एक साल में आपके 98% एटम बदल जाते हैं कि आपके अंदर पोटेंशल नहीं है लेकिन हम कई बार एक छोटी सी आदत को नहीं बदल पाते हैं कि हम नहीं जानते कि माइंड को कैसे चलाएं यह रियल इवेंट हम तीन तरह से लेते हैं कुछी जो को हम देखते हैं जैसे हैं chemical equation है तो हमें देखनी पड़ेगी किसी का चेरा देखना ही पड़ेगा पैचानने के लिए जब हम कार चलाते हैं तो रूट देखना ही पड़ेगा ना तो यह तो हमारी visual sense है आखे कुछी जो को हम सुनते हैं मेरे शब्दा तक कहुंच रहे हैं श प्सक्राइब कर देता तो फिल करना पड़ता है इसे हम kinesthetic sense कहते हैं दो और भी हैं एक है टेस्ट एक है स्मैल पर वह ज़्याद़ है memory में काम नहीं आती है और यह यए जैसी हम रिसीव करते हैं आखों से कानों से क्या यह हमारे mind में जाती हैं यह हमारे mind में जाने से पहल हो गया बहुत सा रिवर्स जाएं यूंकि त्यों नहीं दोरा पाएंगे आज सुबह आप बाहर निकलेते आपने अजारों कारे देखी थी लोग देखे थे चिडिया पत्ते पेड़ देखे थे क्या याद हैं बस आपको पांसे साची याद हैं और वो भी जो पहले से जानते हैं बाकी कहा गए डिलेट हो गए यह दिकांश कुछ चीजों को हम डिस्टोर्ट करते हैं हमारा माइंड हर चीज को डिस्टोर्ट करता है यह अच्छी बात भी है खराब भी है खराब कैसे मान लेते हैं आपको आपके दोस्त ने तीन बार फोन किया आप विजी ते तीनों बार आपने नहीं उठाया तो आपका दोस्त क्या कहेगा ना यू आ वाइडिंग मी तो उसने डिस्टोर्ट कर दी इंफॉर्मेशन लेकिन कई वर ये अच्छी भी जब मैं कहते हैं घरवाले जब हम बच्चे होते हैं पर अंदेरे में मत जाओ जेंगल में मत जाओ पानी के पास मत जाओ जहां पर घ्यारा पानी है So, वहम एंफॉर्मिशन देते हैं ये बहूए ये Historus ne माना के अंदेरे में जाएंगा तो हो सकता है ठीक है ना तो वह काम भी आता है यह पर हमारे माइंड की कला यही है और कुछ ही जो को हम जेनलाइज कर लेते हैं आपके साथ कुछ गटना है गटी बच्पन में आज आपके पांस साल के ब्रेन के अंदर चली गई नियूरोन ने ले लिया उस समय इसपॉंज की तरह आपका काम कर रहा था ब्रेन सारी चीज़े ले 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 और लेने के बाद ऐसा कुछ कर दिया कि बस अब जिन्दी बार आप पैसे के लिए काम कर रहे हैं पर नियूरोन को पता है कि ज्यादा पैसे खराब होता है जब जब आपके पाद ज्यादा पैसे का अफसर आएगा देख लेना आप चूक जाओगे और आप क्योंगे यार पता नहीं क्या मेरा पैटरन है और आपने कभी यह नहीं सोचा कि एक फोट जो गलत दिया हो गया जी यह तो बस मेरी आइडेंटिटी क्या बना दी दिश दुनिया ने बीमार बच्चा तो मैं तो पेशेंट बन गया अब एक पेशेंट हेल्दी कैसे रह सकता है जब तक की बिलीफ ना तोड़ो मैंने एनलपी से इन बिलीफ को अटाया मुझे बच्पन में बताया किया था कि तुम पैसा ये पैसे वाले लोग अलग होते हम तो एक चोटे से में बैक ग्राउंड के लोग हैं हम T w struggle करेंगे रोजी रोटी कमाते रहेंगे तो रोजी रोटी पर आ गए तब पता चला हमें ये दो मेरे सारे ये तो पिलीफ गलत है रिश्टों में बता दिये गए ये तो ट्रैप है ये तो ट्रैप को काट कर even निकाला जाता है, कहने का मतलब है कि सब belief हमें दे दिये, आज आपको भी belief दे रखे, मैं तो नहीं मानता हूं cancer lie ला जाए, आप कहेंगे नहीं सब है, आपने कभी इसका मतलब Google पर बेकार की चीज़े पढ़िये अभी आपने यह नहीं पढ़ा कि डॉक्टर हैमर और कॉल्ड वेल जैसे डॉक्टर ने 30,000 लोगों को सिर्फ माइंड की, उनकी पुरानी मेमोरी को अटा कर cancer ठीक कर दिया जी एन एम, जर्मन न्यू मेडिसिन कभी पढ़िये तो सही, गूगल कर लिजेगा और आप पाचलेगा कि cancer is not the disease of your body, it is the disease of your thinking only, देपक्चोबडा ये कहते है it is your thought only, आपने एक थोट से अपनी immunity को मार दिया है immunity का काम था रोज मर रोजाना बनने वाले जो cells थी बेकार उनको भार फैंकना, लिंप के द्वारा immunity खतम कर लिए हमने stress या तनाव या वरदीनेस खोकर, और cancer हो गया आप cancer को ठीक कर रहे है, अरे भया immunity को ठीक कर लो ना, वो कहां से होगी अपने mind को ठीक कर लो ना क्या चोथी stage पर भी है, मैं आपको कह रहा हूं कि कभी पढ़िएगा Mr. Right का किस्सा, कि चोथी stage के मैं, के आदमी का सिर्फ बिलीब बदला, एक डॉक्टर ने एक injection लगा के करेबियो जोन नाम का और वो ठीक हो गया, कहने का मतलब है यह आपके बिलीब पढ़े, पैसा कमाना है, I mean, सब को पता है, बता रखा है, diabetes ठीक नहीं होती, दमा दम के साथ जाता है, माईग्रेंट ठीक नहीं होता, डियुमेटाइड अर्थराइटिस, गुटनों की बिमारी है जिंदगी पर रहेगी जी, और बस उनी बिलीफ के साथ हम जी लेते हैं, वो सब जेनरलाइस्ट बिलीफ हैं, वो युनिवर्सल टूत नहीं है, बहुत सारे माइड के अंदर एक नई इवेंट बनाते हैं, जिसको हम मैमोरी कहते हैं, मैं इसको नियूरल इवेंट कहता हूँ, यह नियूरोन में पढ़ी हुई इवेंट है, एक बाहर इवेंट है दोस्तों और एक आपके नियूरोन में पढ़ी है, इसी को memory कहा जाता है हिंदी में इस्तमर्तियां यादें और इसी को कई बार हम subject perception कहते हैं personal reception इसी को हम subjective experience कहते हैं यह मेरा subjective experience है जी पैसा अच्छाए के खराब है इसका मतलब यह है कि आपकी memory सारी की सारी आपकी अपनी है यह सच नहीं है इसी को subconscious के pattern कहा जाता है script कहा जाता है imprint कहा जाता है और इनी के हम शिकार हो जाते हैं मैं ऐसे वह सारे लोगों को जानता हूं जिनकी ऐसी स्क्रिप्ट है कि जब मैं पूरी मैनत करता हूं सफलता की सीडिया चड़ता हूं बस ऐसी गल्तिक कर देता हूं कि जीरो पर आ जाता मैं उनसे कहता हूं कि क्या जानते हैं यह आपके subconscious का कौन सा pattern है इसे सिसी पस complex कहा जाता हूं फिर दूसरा आदमी कहता है मैं हर बार नए रिष्टा जोडता हूं थोड़ दिन मैं उसमें रहता हूं बोर हो जाता हूं फिर ऐसा game केल जाता है mind कि रिष्टा टूटता है फिर पेन में रहता हूं फिरनेया जोडता हूं ठीक है न दूसरा एग आदमी कहते हैं क्या करूं महनत बहुत करता हूं पर पैसा मेरे पर रुकता फ़राब रोधाएं बनाना चाते हों वो कहता जी हां मन का है ठीक है आज मैं आपका भी बनवाऊंगा अगर आप इंट्रेस्टेट होंगे तो याद रखे गए हैं और हमारे दिमाग में जब से पैदा हुए हैं इन नियूरोन में अर्बों ये मैमोरीज पड़ी हुई हैं हमें पता भी नियूरोन का आप गाड़ी चला रहे थे आप जा रहे हैं आपने किसी डेट बोड़ी को देख लिया वो अर्थी जाती और अचानक एकदम से कहें दिया ओमाई गॉर्ड लाइफ इस अंसर्टेन बस कर दिया आपके मैंड ने शुरू का लाइफ इस अंसर्टेन मोटा बावड़ना शुरू हो गया खराब सपने आने शुरू हो गए एंग्जाइडी बढ़ने शुरू हो गई आप करे पता नहीं कहां सारी आपने कमांड किया दीती अपने आप लाइफ इस अंसर्टेन कर दी तो माइन ने का ठीक है फिर लेट मी टेल यू जट लाइफ इस अंसर्टेन वाइफ यह तो आपने यह क्यों नहीं कहा उस समय कि इट इस नेचुरल प्रोसेस जो आया है वो कभी ने कभी जाएगा लेकि कि पिमाड़नों ना एडवर्टिजमेंट देख रहें रेमंड अकमपलीट मैं नहीं पहना तो क्या इंकमपलीट हो गए कैने का मतलब है हमारे माइंड को खूब कुश दिया जा रहा है हर वक्त और यह हमारी एक कीज़ को बदल रहा है वह स्टेट और स्टेट का मतलब है क किसी भी मॉमेंट पर आपके 80 बिलियन नियूरोन में और 60 टिलियन सेल्स में जो कुछ चल रहा है उसे हम स्टेट कहते हैं इस समय आप या तो रिसोर्सफुल स्टेट में हो सकते हैं या फिर अन्रिसोर्सफुल में ये क्या होती है पॉजिटिव और निगेटिव मान लो तु स्टेट कौन सी होती हैं वो होती हैं कि सारी शक्तियां आपके पास हैं पर आप बोल गए सब कुछ आपका बच्चा पूरे साल मेहनत करता है घर पर सारे एक्जाम को ठीक कर देता है कई बार और एक्जाम में जाते उसकी स्टेट खराब हो जाती है सारा भूल जाता है क्यो होली की फॉर्म जा रही है हमारी टीम की फॉर्म वापस आ गए इसका मजब स्किल की बात नहीं कर रहे हैं और मैं आपको बताऊं जो भी आपने जीवन में खोया है या पाया है आप सिर्फ उस दिन एक डिफरेंट स्टेट में थे आपने अपनी बोड़ी को ठीक कर लिया तो आप डिफरेंट स्टेट में थे आपने एक लाइल आज बिमारी को ठीक कर लिया आपकी स्टेट वो थी कि जिसमें आपने अंडॉर्फिन को निकाल दिया और यूटर ले लिया आपनी बीमारी से और अगर आपने कुछ खोया हेल्थ पैसा रिस्ते शेयत आपने गलत स् आपने कहीं जी मैंने कोई एक्षन ने लिया हार्ट बीट बढ़ चुकी है सर आपकी श्रिंक हो चुकी है नसे आपका शुगर लेविल उपर जा चुका है निगेटी थोड़ा ते आपका बलड एलकलाइन से एसीडिक हो चुका है और एसीडिक मीडियम में ही सारे बैक्ट मान लिए जो मातों से कर रहे हैं एक्षन रियल वो है कि एक थोटने आते ही आपके एनरजी को बरबाद कर दिया आपकी बोड़ी में पेन आना शुरू हो कर दिया आपकी I mean immunity बैट गई नीचे ये भी तो एक्षन आप ही के हैं याद रखेगा सारी की सारी डिजीज आपके एक्षन मात रहें कौन से नोन वर्बल और याद रखेगा इन एक्षन का एक रिजल्ट के रिये तो और होता है आपकी लाइफ में और इन रिजल्ट का सम टोटल जो है अगर आप सभी रिजल्ट को एक जोड़ दें तो हर मॉमेंट पर आप एक लाइफ को जी रहे हैं इसक पिर तो आपको को जूरत दी नहीं लेकिन गड़ बढ़ तो यह होगी तो हमारे लाइफ पास तो अंडिजाइड लाइफ है एंग्जाइटी कभी तो ऐसा लग रहा है गला खुट रहा है कभी असा लग रहा हार्ट बीड बढ़गी पैल्पिटेशन बढ़गी असा साइको सोमेटिक डिजीज नार्सिसम मारने को लोग तयार रहते हैं पैनिक अटेक सुसाइडल वॉयलेंस सारी अंडिजाइड लाइफ है मुझे एक बाइब बताओ अगर आप अंडिजाइड लाइफ को ठीक करना चाहते हो तो एक्शन को ठीक करोगे नहीं कहां से फिर ए लो मैं बता रहा हूं यह मैंने भी कह दिया अपने बीपी को 120 वाइटी कर लो 120 वाइटी कर लो हो गया नहीं हुआ सर तो कहने यह शम्त सारे बेकार है जब तक कि आप इवेंट को ना बदल दे कौन सी नियूरल इवेंट जो आपके माइंड में पढ़िए अगर आप रिवेंच पास्ट की अब्यूज चाइल्डूट की इमोशनल फिजिकल अब्यूज एक्सिडेंट ब्रेक अप फेलियोर लताड लोगों की कई बार और यह सब चीजे हमने यहां पर डाल रखी हैं निश्यूत रूप से वहां बहुत अच्छी भी हैं पर हमारा माइंड वह रिजोल्ड होती है और माइंड सिर्ण उनको रखता है जो अन्रिजोल्ड होती है नेगेटिव होती है एक ऐसा क्यूं करता है मैं पताओंगा कभी अपनी वप्शोप में प्रेंट्स याद रखेगा अगर यह निउरल इवेंट नेगेटिव हैं तो आपके पास दो केम बलड शूगर बढ़ जाएगा आपके पास 72 ग्राम बलड शूगर आपके लिवर में पड़ी होती है अमर्जेंसी के लिए जैसे ही आपका निगेटिव श्टेट आई आपके माइंड ने माना कि अब आप खत्रे में हैं तो आपको फाइट और फ्लाइट करना है दोड़न पर हम सिम्टम ठीक करने पर लगे पड़े हैं डिजीज यह है कि आपके माइंड में इस समय टाइगर घूम रहा है कोई यानि के डैंजर घूम रहा है दूसरा काम यह क्या करेगा आपकी नसों को श्रिंक कर देगा पीसे से हाटबीट बढ़ा देगा यह मानते हुए कि गंटे हमने अपने माइंड को बरबाद कर दिया है तो चोबिसी गंटे हमारी नसे श्रिंक हुई पड़ी हैं तीसरी चीज यह करेगी कि कोर्टिसोल जो भी आप खाएंगे ने खीरा भी खाएंगे ना आप खीरा पानी भी पिएंगे ना उसे भी कनवर्ट कर देगा कमीन दोड़ लगा लिया है वेट कमनी होगा कैसे हो जाएगा साथ कोर्टिसोल बंद करा आपने नहीं और कोर्टिसोल कैसे बंद होगा जब आप यहां की नियूरल इवेंट को बदलेंगे और याद रिखेगा रिजल्ट यह है कि आज हमारे लाइफ में डायबिटीज शरीर की कोई प्रोब्लम नहीं है माइंड की प्रोब्लम है लेकिन हम शरीर को ठीक करने पर लग रहे हैं मैं यह नहीं कर रहा हूं करना नहीं करना पर माइंड को ठीक करना और उसके बाद क्या होगा जब यह डोपामीन और सौरी एडरनलीन और कोर्टिसोल निकले तो आप क्या करो सब डॉपमिन की गोलिखाओ और वह डॉपमिन की गोलिक avoir आदी हो घोए थे तोक्टर किहता डबल कर तो फिर वो भी नहीं काम कर तर दोक्टर कहता है भाई नभी हाथ मेरे हात में कुछ नहीं इस आपने आपको या family को dopamine spike तो आपका भी भी create कर सकते हैं मैं लिखके दे रहा हूँ dopamine spike is just a thought based process dopamine spike is a thought based process you don't need even food for it any food पढ़िये तो सही कितना easy लिखा है चीजों को serotonin जिसको हम happiness chemical कहते हैं प्रेट में बनता है और पेट में अगर आपके एंग्जाइटी नहीं एंड माइंड कणेक्शन कभी पढ़िएगा आपके माइंड का आपके जो बैक्टीरिया है उनके साथ communication है अगर आपके माइंड में stress आ गई तो आपके बैक्टीरिया एकदम से बैठ जाएंगे और आपको ibs ही नहीं होगा serotonin बंद हो जाएगा happiness खतम और हम कहरें कि नहीं सर एंटासीर पी लेंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा या कुछ भी करते रहना आपके माइंड से थोड़ चला गया है आपके वैक्टीरिया को लाइनिंग को चला गया है जिसम गट लाइनिंग कहते हैं काम गड़बड होगा हम पढ़ जो चीजे हमारे सामने आ चुकि हैं उनको कभी पढ़ने के लिए तैयार नहीं होते कई बा ऑक्सीटोसिन लव केमिकल अगर आपके पास नहीं है तो कैसे रिष्टा निभाएंगे बचों बच्चों का ऑक्सीटोसिन लेवल खतम कर दिया गया है किसी लिए कनेक्शन फिल नहीं करते पेरंट से दादा नानी से दादा से डे डेंट फिल गूट कनेक्शन विद है मेरा कहने मेलाटोनिन इस्प्रिश्वल केमिकल यूमन ग्रोथ होर्मोन एच जी एच इन ये बंद हो गए हैं सबके और हम फिर भी कह रहे हैं कि नहीं हमें सफलता चाहिए पहला जीवन चाहिए 62 साल की उमर में बिलियनेर मर जाता है और 58 साल की उमर में कोमेडी ककिंग मर जूज रहा है बगवान करे कि वो कल तक ठीक हो जाएं जल्दी से जल्दी उनके प्रिवार को उनका साथ मिरें अगर यही नियूरल इवेंट निगेटिव हो जाएं फ्रेंड्स याद रखेगा अलोपीशिया लूपस जैसी खतरनाक बीमारिया सिर्फ माइंड से पैदा होती है अब तो आप समझ गये कितना है इंपोर्टेंट यह और अगर हमें ने ठीक करना है तो फिर आपको यह समझना होगा कि आपके पास है यानि कि आनलपी भी मत समझे एक ऐसा मैनुवल एक ऐस एक्सेसाइज का एक पुरा बंडल जिसमें 15-16 टोपिक हैं 25-30 एक्सेसाइज हैं उनको मैं आपको सिखा दूँ और कहीं कोई भी प्रोब्लम आ जाए अपने आप भी ठीक कर लोगों को भी ठीक कर दो तो इसका नाम एनलपी सबकॉंशिस रीम प्रिंटिंग है आपको क्या कर सकतेैं यद्रिक के एनलंपी से जिस टेकनिक को मैं आपको दे रहा हूं आप किसी भी पैन्फुल पास्ट को आऊठा सकते हैं पहला यकीन ही नहीं आता है लोगों को मानने को त्यारी नहीं होते पास्ट भी हम रिपेयर कर सकते इसापूं सबसे पहला प्रो प्रोब्लम ह हमारे पास्ट का है हम अपने परत्मान को जी का रहे हैं हमारा परजेंट परजेंट नहीं है परजेंट को परिसेंट से लिखिएगा परिसेंट जैसे हम कल थे वही हमाज हैं जैसे दस साल पहले हमारे अंदर विचार आ रहे थे वही विचार आज बड़े बन रहे हैं तो हम हैं आपको ऐसा लगता है कि मैं कुछ करूं पर मियार कर नी रहा हूं क्योंकि आपके पास्ट के पेंफुल रेफरेंसिज पड़े हैं और वो नियूरोन ने जकड रखे हैं और आपके ऐसी बिलियन नियूरोन का पहले हुएं साथ ट्रिलियन सेल्स के रिसेप्टर पर उन्हो 9.9 लोगों के लिए मोटिवेशनल टोक सिर्फ और सिर्फ एक एडिक्शन से ज्यादा कुछ नहीं है उन्हें लगता है कि मैं कुछ कर लोंगा बस वह एंग्जाइटी बढ़ जाती है लेकिन अगर आपने अपने अंदर के अब्जेक्शन्स को अपने अंदर के प्रोग्र दोसरी मैं हाँ मैं यह बता रहा हूं कितने लोग हैं जो आज पैनफुल मैमोरी को कोई भी पढ़ी है आपके पास और आपके परिवार के पास मैं पूछूंगा नहीं कितने लोग ठीक करना चाहते हैं और मैं एक चीज़ बताओं आपको अगर आप बीमार है आपके किसे कोई एक्सिडेंट हुआ है आपके पास्ट में या फिर कोई बीमारी आई ए उस बीमारी से पहले आप तनाव से गुजर रहे थे उन मेमोरीज को आप आज हटा लीजेगा दिल से दूगा दिल से दूगा और जब आप हील हो जाए ना और यकिन आ जाए कि उसी के डिप्रेशन और एंग्जाइटी को हील कर सकते हैं अनलपी के दौरा तीसरी बड़ी चीज़े दोस्तों वह है इनर सेल्फ इमेज आठ साल की उमर तक हमारी इनर सेल्फ इमेज को यह दुनिया खो देती हैं हम सब डिस्टोर्टिड इनर सेल्फ इमेज के साथ जीते हैं तुम से यह नहीं होगा तुम यह नहीं कर सकते तुम बरबाद हो तुम इरेस्पोंसिबल हो तुम चीट हो तुम इडियट हो तुम स्टूपिड हो तुम बीमार हो तुम अलकॉलिक हो तुम स्मोकर हो सारी ब्रेंडिंग हमें दे दी जाती हैं और हमारी सेल्फ को यहीं नह पता हूँ कि मैं हूँ कौन और फिर हम जब हैं मैं हूँ कौन तो मुझे ये भी नहीं पता मैं जी क्या रहा हूँ ठीक है ना एक इसी लिए दो लाइन का एक शेर है यूँ जिन्दगी के साथ बहुत दूर तक चला ये और बात है कि तारुफ ना हो सका तारुफ मिंस इंट् आप अपने destructive pattern को भी हील कर सकते हैं addiction को हील कर सकते हैं आप अपने सभी phobia को हील कर सकते हैं NLP के द्वारा ये मेरी guaranteed है तारी आप अपने mood swing को panic attack को वाइलेंट बियेवियर को और सुसाइडल थोट्स को पूरी तरह से हील कर सकते हैं अंडर माई गाइडेंस आप बेकार के बैड ट्रीगर को ठीक कर सकते हैं जो चीजे कल पर टाल रखी हैं आपने सालों से अब तक वो कदम नहीं उठाया जो जरूरी है अब उठा लेना आप इंटरनल टॉक्स को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं जो इंटरनल टॉक्स खराब चलती हैं ओवर्थिंकिंग आप अपनी बड़ी वेल्थ के लिए अपनी मैंटल स्क्रिप्ट को ठीक कर सकते हैं मैं आज करूंगा कितने लोग तयार हैं पैसे के लिए भी बिजनिस गोल्स की मास्ट्री करवाओंगा आज ही आप अनकंशिसली किसी को भी मॉडलिंग कर सकते हैं अनकंशिस मॉडलिंग और बिलीफ सिस्टम यानि कि आज मैं पाच्छे टेक्निक आपको दिल से दूँगा मुझे इतना पता है कि जिस दिन आप जब भी ये वक्षो टुडे जिस प्लेटफॉम पर महीं हर महीने दो मिलियन लोग आ रहे हैं देखने के लिए दो चार जार नहीं जहां पर मैं लोगों को सिखा रहा हूं फ्रेंटल लोब एक्टिवेशन हार्ट कंशिसनेस डिन ने जीन हीलिंग मैं अपने आपको चैलेंज करता हूं हमेशा बेहतर चीज़ देने के लिए तो आप मेरे साथ जूड़े रहिएगा रिलेशन्शिप मास्ट्री आप ठीक कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात है कि आप अपने लाइफ परपज को डूड़ सकते हैं मॉड़ल कर सकते है आज है राम देव की मोधी मैं देव में हिंद्र सिंग दोनी और एक दो लोगों की और खुबसूरत लोगों की मोडलिंग आपको सिखाऊंगा सिखने को तयार है अमिताब बच्चन महिंद्र सिंग दोने राम देव तीन लोग ले लेता हूं इन तीनों के आज आज आपको माइंड का पैटर्न सिखा दूगा कि यह रहा इनका माइंड खोल दिया मैंने सुनके जाईएगा फिर मेरे साथ जुड़िएगा आप लोगों के माइंड की लेंग्वेज पढ़ सकते हैं NLP के द्वारा और आप 21 शताबदी का न्यूज एन करियर डवलप कर सकते हैं घर बैटे आप कॉंसलिंग कर सकते हैं पूरे वर्ल्ड के साथ मेरे बहुत सारे ट्रेनर को बढ़िया कोंसलिंग कर रहे हैं दुनिया के साथ मेंगिंग गूड मैनी ओलसो इस सवाल उठता है कि क्या यह हो जाएगा तो चलिए मैं पहली टेक्निक यहां से सिखाता हूं पहली टेक्निक सबसे इंपोर्टेंट हैं अगर आप इस वक्त घर में बैटे हुएं और आप एक पेरेंट हैं तो मैं यह कहूंगा भले आपके आज पास आपके बच्चा है कोई ओ चटी किलास में पांचवी में साथी किलास में दसवी में उसको भी बठा लीजेगा आप का स्पाउस है पेरेंट्स है उन्हें भी बैठा लीजेगा मैं तो यह कह रहा हूं और मैं सब को सिखा रहा हूं कि कैसे वह पैनफुल मैमोरी को आए आपके एक सवाल होजगता है मेरे बच्चे को कहां से पैनफुल मैमोरी आई लोग यही समझते हैं लेकिन कभी एक स्कूल में जाईएगा कोन सी किलास के मैं बता रहा हूं मैं मुंबई में भारत पैट्रोलेम के एक बड़ी कम आई मिन कोलोनी है आई तिंक को आइनल्टी की टेक्निक सिखाई मस्ती से बच्चे खेल रहते सीख रहते और अचानक मैंने कहा कि मेरा तो सेशन कतम हो रहा है किसी को पैनफुल मैमोरी तो नहीं तो एक पेरेंट हस पड़े इनको क्या पैनफुल मैमोरी होगी लेकिन आप यकीन नहीं करेंगे एवरी ग बॉइज औल्सो रेज़ दा हैं मेरी टीचर ने मुझे गलत बोला है तब से मैं बैड वैटिंग करने लगा हूं मुझे गलत तरीके से टच किया गया घर में मैं डर गया हूं किसी चीज से एक्जाम का मुझे डर लगता है इतने सारे इशू हैं और पेरेंट्स कह रहें कि इन बच्चों को हम यह बच्चे एडिक्शन के शिकार हो रहे हैं यह एडिक्शन के शिकार नहीं है बच्चे असलियत में यह अपने आउटलेट को निकाल रहे हैं किसी तरह से इमोशन के के हो फोन पर जाकर जो पेरेंट्स मुझे कहते हैं कि बच्चे का सर एडिक्शन ठ सिखा सकता हूँ अगर मेरे साथ जूड़ें तो पर कैसे पता चलेगा अब मैं आपको एक के बाद exercise सिखा रहा हूँ अब मैं कम से कम आपको पांच साथ exercise सिखाऊंगा दिल खोल कर जितने लोग दिल खोल कर लेने के लिए तैयार हैं वो लें जिनको अपने परिवार से प्यार है बठाए परिवार को और जिन को यह लग रहा है कि उनके लिए अभी दूसरे काम जरूरी है बिलकुल विद फ्रेंडली वे विदा कभी भी आप इस वेबिनार को एंजोई कर सकते हैं छोड़ सकते हैं क्योंकि यह मेरा कोई आप कैप्टिव कराउड नहीं है मैं तो दिल से दे रहा हूँ जिन चीजों से मैंने अपने आपको ठीक कर लिया आज आपके कई चीज़े ठीक हो रही है मैं एक बार फिर सुनिएगा अगर आप माईगरेन अगर आप A.C.D.T. I.B.S. साइको सोमेटिक ओटो इम्यून डिजीज के शिकार हैं तो जब यह डिजीज शुरू हुई थी उस समय आप जाईएगा और उस समय देखेगा कि आपके अंदर क्या चलना है और आप पाएंगे कि वहां आप खुश नहीं है बस वही डिजीज आपकी डिजीज में कनवर्ट हो गई है आपने कोई एक्सिडेंट देखा आपके पास कोई फेलियोर आया आपने धन खो दिया आपका कोई रिस्ता त आते जब आपको डॉक्टर ने कहा था तुम्हें ये बीमारी हो गई अगर आप बीमार है तो उस मेमोरी को अटाएंगे जब आपके किसी खास आदमी ने बच्पन में फिर आमीनिया तो पिरेंट ने शादी के बाद आपके स्पाउस पती या पतनी ने या फिर किसी बोस ने कह दिया तुम से कुछ नहीं होगा तुम कुछ नहीं कर सकते इस मेमोरी को आज हटा लीजेगा और आपकी सेल्फ इमेज बेतर हो जाएगी और उसके बाद फिर मैं आपके पैसे की बात करूंगा शुरू करते हैं तैयार हैं अगर हां तो एक बार बिग आय तो जरूर लिखेंगे एक बार आई टाइप करेंगे तो मैं जरूर देखूंगा सुनील कुमार ने अनुरादा केदर पूजा सीमा सनया मिलिंद सोना अली संतोष विशाल राज हैं बहुत लोग लिख रहे हैं तैंकी वेरी मच जेयोदीब मनुजध आशुईदा सुरिता दिलीब ज मैसेज आपकी लाइफ को बदलने वाला है और उसके बाद पैसे के लिए उसके बाद सैल्फ इमेज उसके बाद राम देव के हमिताब बच्चन के और महिंदर सिंग धोनी के बिलीफ आपको दे दूँगा उसके बाद किसी भी आदमी को किस तरह से मोडल करें किसमें कि नहीं थी ठीक है ना मैंने तो मोडल किया कुछ लोगों को और सी मोडलिंग का मैं अपने करियर को बनाकर अपने मस्त करियर के साथ एंजोई कर रहा हूं आपको भी सिखाना चाहता हूं सीख लेना ठीक है ना फिर आप मेरी वक्षब ना करें यह आपके उपर है मैं तो ऐस कॉलिस टाइम ओफिस प्याला प्यार ब्रेक अप कोई भी चीज आ रही है बच्पन की कोई अब्यूज किसी का धंका धंकाना कोई पीछा किया किसी ने स्टॉकिंग की बच्पन में तरपाया किसी ने कोई भी है इन ग्रीफ कंदे सी दे रखने हैं बस अपनिवार को बठा आपके साथ क्या हुआ था आपके नियूरल इवेंट को अटा की दिखाऊंगा अच्छी सिर्फ पांच मिनट के लिए कंदे सीधे करके इस समया आप कंदों को सीधा करके आखे बंद कर लें और हां कोई भी गाड़ी चला रहा है कई बार गाड़ी चलाते वेबिनार सुनत आपको और देखना भी कुछ नहीं बस मुझे सुनते रहिएगा मैं आपके माइंड को गाइड कर रहा हूं अपनी लेंग्विज से नाव इमेजिन करिए कि आपके सामने दस बारा पंद्रा फीट की दूरी पर एक शिशे की पार्टिशन है गिलास वोल है इमेजिन करिए क से लसीडी का रिमोट कंट्रोल आपके हाथ में राइट एंड में इमेजिनेशन में मान लीजेगा ज़रूरी नहीं आपके पास कुछ हो और अब पहला काम करेंगे पहला बटन दबाये तो अपने अंगुटे को अलका सा उंगली पर दबा दिजेगा दाइने हाथ के अंग ट्रांसफर कर दिया है टीवी स्क्रीन के उपर या लसीडी के स्क्रीन के उपर जो गिलास वॉल के परे रखा है अगर नहीं हुआ ऐसा तो फिर मैं कोशिश करूंगा कल्पना करें कि आपने लसीडी से एक रवर बैंड इस मेमोरी के उपर बांदिया है मेंटल स्क्रीन पर कौन कौन से सीन ऐसे हैं जिसमें आप जादे बहुत परिशान होते हैं जो याद आते हैं तो तंग करते हैं वो दो तीन चार सीन ही होते हैं जादा नहीं होते फिर भी देखेगा कई बार पहला दूसरा पांच वाय से दिखाई देगा अब आप एक काम करेंगे एक बटन औ और दबाईए अंगुठा प्रेस करिए अंगली के उपर और इमेजन करिए कि आपने टीवी के वोल्यूम को घटाना शुरू कर दिया है टीवी के वोल्यूम को घटाते घटाते जीरो करिए इमेजन करिए वो लियूम वाली लाइन घटती जा रही है टैन नाइन एट सेवन सेक्स फाइप ओर त्री टू वन जिरो जिरो पर लोग कर दिजे और अब आप इमेजन करिए कि आपका टीवी पूरी तरह से शान्त हो चुका है अब आप इसे म्यूट करके फिर एक बार उस घटना को देखिए और पूरी तरह से सन्नाटा महसूस करिए इमेजन करेंगे इस वक्त के पूरी तरह से सन्नाटा आ चुका है किसी ने कुछ बोला था तो होट होट हिल रहे हैं सुनाई नहीं दे रहा अगर आवाज अभी भी आ रही है फिर म्यूट करिए फिर म्यूट करिए आपके रहे सर अभी भी आवाज आ रही है कानों में इमेजन करिए कि आपने एक कोटन डाल लिए हेड़फोन लगा लिए हैं अभी भी आवाज आ रही है imagine करिए कि उसके speaker अटा दिये आपने पूरी तरह से और अब आप imagine करिए कि कोई भी आवाज थी sound थी cry थी shout था धमाका था कोई आसपास कोई और background की sound थी कोई भी सब को mute करिए और imagine करिए कि आप mental screen पर complete सननाटे को महसूस कर रहे हैं कि डॉक्टर ने कुछ बोला था तुम्हें यह बीमारी हो गई है बंद करिए उस आवाज को आपने अस्पताल में कुछ देखा था बंद करिए सब आवाजों को पूरी तरह से जैसे करेंगे तो आपको यहीं से रोंगटे खड़े होंगे पॉजिटिव लेवे में अब एक काम और करेंगे एक बटन दबाई और इमेजिन करिए के आपने सभी सीन को ब्लेक और वाइट करना शुरू कर दिया एक काम करो कल्पना करो आपने काला चश्मा लगा दिया है या फिर गिलास वोल में ग्रे कलर डाल के रह गोडोर बलेक और वाइट करना है पुरानी फिल्मों की तरह कोई ड्रेस थी किसी की आपको दिखाई दे रहिए चेहरा एक लेफ्ट अफ राइट अफ लेफ्ट डाउन राइट डाउन बीच में भी दिखाई दे रहा है जैसे हमें जूम के सीन दिखाई देते हैं लोगों के और सब को पूरी तरह से ब्लैक और वाइट देखेगा साउंड नहीं है वहाँ पर और एक काम करेगा इमेजन करिएगा कि बारिश होना शुरू हो गई है इन सीन के उपर एक बटन दबाईए और एक बारिश करना शुरू करिए या इमेजन करिए यहां से आप पानी का एक फवारा डाल रहे हैं जैट डाल रहे हैं और इमेजन करिए कि यह सीन घुलने शुरू हो गए हैं पुर लोट कराएगा कोई दिक्कत नहीं उसे रोकिए दो डालिए आप कहरें कि रामसर अभी भी है एक सीन तो एक काम करो उसे ले आओ सामने और इमेजन करो आपके पास एक ब्लैक पेंट है ब्लैक पेंट कर दो और ब्लैक पेंट में गायाब कर दो और एक बटन दबाओ और इमेजन करो कि यह टीवी उड़ता हुआ आकाश में जा रहा है सूरज के साथ यह टकरा रहा है और इसकाई में जाकर यह गायाब हो गया है एक बटन दबा कर यह ग्लास वोल सामने से अटाओ और एक बटन दबाओ और जहां पर यह टीवी रखा हु बढ़िया सी मेमोरी में आप एंजोई कर रहे हूँ, इमेजिन करो पीछे से एक साउंड भी डाल दो, हो जाएगी बल्ले बल्ले या जिंगट वाला गाना, कोई बढ़िया सा सौंग सुनो जिस पर डांस करते हैं आप इस म्यूजिक को की आवाज बढ़ाओ, मन ही मन के अंदर और अपनी हस्तेवे चेरे का कलर देखो, खूब बढ़िया तरीके से और ऐसा करते हुए अब आप धीरे-धीरे सांसों को नॉर्मल करते हुए आखे खोल लो, चारों तरफ देखो और आखे खोल कर चारों तरफ देखो एक बार और अब उस मैमोरी के बारे में सोचो मैंने अभी सिर्फ पांच मिनट लगाई हैं और हो सकता ये मैमोरी बीस साल पुरानी हो पर मैं आपसे एक सवाल पूझना चाहता हूँ अगर पहले इस मैमोरी की इंटेंसिटी टैन में से टैन थी मान लेते हैं तो अब दस में से कितनी बची है एक बार जरा वो नंबर तो लिखकर बताओ दो रानी ने लिखा है दो आठ विकास दस से एक डॉक्टर शीला चार चार एक आठ एक आदमी ने आठ लिखा अभी तक पास तीन एक छे एक एक पास चार मनीश जिंग जिस्विंदर रिशी बिजंदर संगीता जगदीश राम ग्यातरी सतीश अर्चना रीटा वुपेंद्र जीरो इस्टिल कंटीनियूंग ओके अभी कर रहे हो तो करते रहो जो अभी कर रहे हैं वो करके दो बार कर सकते हैं कर लिजेगा नहीं तो मैं कराने जा रहा हूं ठीक है तुक कुट सरोज अगरवाल वन परसंजीत दीपक कुछ नहीं बचाहे मंत कुमार वन नेहा नायक दो दृष्टी द्री ठीक है ना ओम प्रकास्टू एनिवी थैंक यू वेरी मच मैं आपसे सवाल करता हूं मेरे साथ जुड़े मैंने आपको सिर्फ पांच मिनट दी हैं और मैंने इन में सिर्फ पांच मिनट में मैंने कमांड दी आपको मैं एक चीज बताने जा रहा हूं जिन लोगों ने पांच या उससे कम लिखा है ये मैमोरी उन्हें कभी तंग नहीं करेगी याद जब भी आप करना च आओ जिन्हों ने अभी यह भी कहा कि अभी तसमें से दस है तो हो मेरी बात को गोर से सुनेंगे च्छे-स-था 789 तसवाले या तो अभी कोई कलर बाकि इया फ्रेंड्स आपका इसमें चाहर को यह कोई अभी सांड बाकी है या फिर अभी आपकी यह टीवी में नहीं बेज ब कोई आपके पीछे भागा था किसी ने आपको मारा था तो वो मुमेंट अभी आपने रोका नहीं जैसे मुझे देखेगा माले दे कोई मुझे माररा है तो मुझे यहां रोक देना हैं तो जैसे आप दुबारा करेंगे एक बार फिर जिन्होंने साथ आठ लिखा है दो तिन ने लिखा है, मैं उनको भी समय दूँगा, क्योंकि वो मेरे यकीन पर यहां बैटे हैं, एक बार फिर लोग कंदे सीदे करिए, बाकी लोगों को रिवाइज करने का मौका मिलेगा, और उसके बाद मैं पैसे के साथ आपका रिष्टा आज ने तरीके से जुड़वाऊंगा, दिल खोल के लिजेगा, अब शुरू हो चुका है जर्ना बैना, एक बार फिर कंदे सीदे करिएगा, जिन लोगों को रिपीट करना है वो कर सकते हैं, जिन लोगों को अभी जूरत है वो इसलिए करें, मैं एक मिनट में कमांड दूँगा देखेगा, कंदे सीदे करिए, इ एक शीशे की दिवार है ट्रांस्पेरेंट ग्लास वोल है पार्टिशन है उसके पर एक टीवी सोचिए इमेजिन करिए के वान टू-3 आपने उस मेमोरी को वहां देखना शुरू किया उस आदमी को उस घटना को अपने को जो भी है और वान टू-3 बटन दबाईए और सारी आवाजे बंद कर दीजेगा बटन दबाने के बाद एक बटन रोट दबाईए बलेक एंड वाइट करिएगा और बटन एक बार रोट दबाईए और कौन-कौन से शीन को आपको फ्रीज करना है फ्रीज करिए और देखेगा कोई आवाज तो नहीं अगर है तो उसे म्यूट करिए कलर में कोई कलर तो नहीं बचाए डल करिए और कोई मूवमेंट है उसे भी खतम करिए रोग दीजेगा और एक काम करिएगा ना इमेजिन करिएगा इस बार आप नहीं तो उसको पेंट करें नहीं बारिश करें इमेजिन करिए कि आपने इस LCD का सिगनल खतम कर दिया है और सुनोइंग शुरू हो गई है सुनोइंग सुनोइंग खतम कर दें सुनोइंग होती ना जैसे लगता है कि भारी बर्फ पड़ रही है डोट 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 चलते रहते हैं और ढूंडने की कोशिश करें इस मेमोरी सामने से अटा दीजेगा और एक बढ़न दवाकर अपने हस्ते वेचेरे को सामने देखेगा और आपने पास की मेमोरी को अब आपका सवाल होगा सर कितनी मेमोरी को अटाना है कौन सी को अटाना है जहां पर भी आप खुश नहीं लेकिन पांच से साथ होती हैं ज्यादा- मैं एक चीज़ और बता रहा हूं आपको आज आपने ये काम किया है जैसे आपके माइंड को सुकून मिलेगा तो आपका माइंड अगले पांच शे दिन तक लगातार आपको कई बार पुरानी मेमोरी याद दिलाएगा और आप चौक जाओगे यार मेमोरी यह कहां से आगी च्छटी किलास की बात है मेरे से गलती से एक बच्चे को तपड़ लग गया था और मुझे दर्द हो रहा इसका अचानक बस यह वही बात है जिने हम सप्रेस्ट इमोशन कहते हैं फ्रेंड्स जिनकी वैसे सप्रेस्ट इमोशन की वैसे आदमिया आदमत्या कर लेता है लगेगा और एक एक मिनट माटाते रहेगा बस हार टाइम तयार रखेगा लसीडी में आजा विया तो मैं मिटा देता हूं और आपका माइड इतना खुश होगा वहीलिंग की पहली बार फीलिंग कर रहा होगा आज रात के आपकी निंद डिफरेंट होगी एक बार फिर आ होगी मेरे सामने आगे खड़ी हो गई मेरी आँखों में देखते रहे अजनभी की तरह फिर मुस्कुराई और उसने मुझे हग किया पहले फिर मैंने मुझे हग किया और रामसर पता है मेरे पेट पर एक पत्थर सा रखा रहता था वो हट गया आज डैट वाज दा द्रोब से अब टेकर बनना चाहिए खूब लीजेगा यह वो मॉमेंट है जो आपको अपने आपको दें आपके बच्चे के पास मान ले ते किसी बच्चे को धंका दिया टीचर ने तुमसे कुछ नहीं हो पाएगा और आपने बस इस मेमोरी को हटाया नहीं अभी तक और आप कह रहें आपका बच्चा पढ़ाई में आप इंट्रेस्ट को चुपा है पढ़ाई में उसका इंट्रेस्ट है इतने गलत इंप्रिंट आज गल पढ़ जाते हैं इनि स्कूल में आदर्वाइस मत लिजेगा मैं भी एक स्कूल का मालिक हूं कि कहा नहीं जाता कई बार याद रखेगा इंप्रिंट हमारे स्कूल के ही नहीं छूटते लाइफ ने और हमें फिर मजा ही नहीं आता लाइफ को जीने का पर आज मैं आपके साथ दूसरी चीज़ शेयर कर रहा हूं और वो है आप मेंटल स्क्रिप्ट कैसे करें बड़ी वैल्थ और प्रोस्पेरिटी की और उसमें भी पहला मैं दे रहा हूं इसके बाद मैं बिलीफ चेंज करवाँगा उसके बाद मैं तीन लोगों की मेंटल स्टेटेजी आपको दूँगा फिर आप आपने आप ले लिजेगा बाकी लोगों की और उसके बाद फिर मैं आपको मोडलिंग सिखाऊंगा और फिर मैं आपके सामने अपने चोदा दिन की वक्षोप की बात भी करूंगा क्योंकि आप मैंसे कई लोगों ने मुझे अब तक कई मैसेज डाल दियें कि वी वांट तो जोएन यूर वक्षोप वी पीपिल आर जोएनिंग every month we are the biggest transformational platform not only in India but beyond it also so you will enjoy it चलिए अब मैं आपके साथ एक खोबसूरा टेक्निक कर रहा हूं यहां से मैं आपकी self image को बदलूँगा और आज मैं आपको इतनी दूर बैटे हुए पता नहीं मैं आप से कितनी दूर बैटा हुआ हूँ कुछ हो सकता है मेरे शेयर के बैटे हूं कुछ से शेयर तो सभी मेरे हैं पर हो सकता है डिस्टेंस ज्यादा हो लेकिन एक गिफ्ट दे रहा हूं मैं आपको प्री इंडेपेंडेंस दे पर और यह गिफ्ट दिल से दे रहा हूं आपके पास बहुत सारी गिफ्ट आई होंगी आपके बर्डे पर पर मैं आज आपके लाइफ की बिगनिंग नहीं दे रहा हूं मैं आपकी सेल पर ठीक करने का तरीका बता रहा हूं पहले कंदे सीदेर करिएगा और एक छोटीचे एक्सराइज मेरे साथ करिएगा यह सिर्फ वन मिनिट एक्सराइज है लेकिन जैसे आप अपने बच्छों के साथ भी करेंगे मैं बहुत सारे हल्प करूंगा और अगर आप अपने साथ करेंगे तो हेल्धी हेल्थ को वापस आप अपने खोई होई हेल्थ को वापस ले लेंगे पैसे के लिए करूँगा पहले में आपके पहले पैसे के लिए कंदे सीदे करें यह एनलपी की बहुत इंपोर्टेंट टेकनीक है इस टेकनीक का नाम भी मैं पहले बता देता हूं इसे हम कॉंट्रास्टिव एनलेसिस और मैपिंग अक्रोस कहते हैं यह मैं अपनी वक्षोप में बताऊंगा तो पूरी तो डेफिनिशन कंदे सीदे करिए और एक सेकंड के लिए सोचिए उन लोगों के बारे में जिनके बारे में आपका यकीन है कि यह रिच लोग हैं हमारे देश के या दुनिया के आखे बंद क लोगों को देखेगा पांच-शे लोग तो आप जानते ही हैं रिचेस्ट पीपल ऑफ दा कंट्री और मोस्ट इंफ्लूएंशल पीपल ऑफ दा कंट्री वो जानते हैं पांच-शे साथ हैं जो भी हैं अब यहाँ पर मैं कुछ सवाल पूछूँगा उन सवालों का जवाब मन ही मन देते रहिएगा जब आप इन्हें देख रहे हैं यह इमेजिस कलरफुल है के बलेक और वाइट हैं छोटी है के बड़ी हैं यह इमेजिस सामने हैं कितनी दूर दिखाई दे रही हैं क्या यह पैनोर्मिक इमेज हैं यह फ्रेम में दिखाई दे रही हैं यह त्री ड खाई देरी है मेंटल स्क्रीन पर सब के आज आ गई है आंके खोलिए एक बार चारों तरफ देखिए और अब आप फिर एक सेकंड के लिए एक आंक बंद आइमीन दोनों आखें बंद करेंगे एक सेकंड के लिए और इस बार आप अपनी इमेज लाएंगे तिंक ओफ यूर का जवाब बस फाइनल कर देता हूं अगर उन इमेजिज की बात करें जो रिच लोगों की इमेज है और आपकी इमेज है तो कितने फर्क आपको दिखाई दे रहे हैं वो कलरफुल है तो यह कैसी है वो कहां दिखाई दे रही है यह कहां दिखाई दे रही है आपकी इमेज और आप आएंगे कि जो रिच लोगों की इमेजिज हैं और आपकी इमेजिज हैं उनमें कोई ना कोई फर्क है दो, तीन, चार कितने फर्क है ढूडने की कोशिश करें अब आप अपने माइंड को एनिलाइज कर रहे हैं यू आर बिकमिंग दा इंजीनियर ओफ यूर माइंड ढूडने की कोशिश करें कितने फर्क नजर आ रहे हैं उन लोगों की इमेज कंसिस्टेंटली दिखाई दे रही हैं कई बार अपनी इमेज आती है चली जाती है घुड़ है कितने लोगों को यह लगता है कि पहली मेज जो रूडश लोगों के मेरी इमेज है इन दोनों में फर्क जरूर झाँ एक फर्क है जहें दो है चार है चैस्छे फरक है ृमिंडि इफरेंस आप पाएंगे कि सब को ऐसा लग रहा है कि यार वो इमेज अलग है या मेरी अलग है अब मेरी बात को गोर से सुनेगा फ्रेंड्स इस पर मैं कुछ लिखवाना नहीं चाहता हूं क्योंकि मेरी बात को सुनेंगे अब किक करने के मैं बताऊंगा मैने अधिकांश लोगों को देखा है कि क्योंकि अपनी इमेज सारे लोगों तो दिखाई नहीं देती दुझां के दिखाई देती अप chat at कितनी बड़ी प्रोब्लम है क्योंकि हम अपनी इमेज को लाइक ही नहीं करते हैं डॉक्टर दीपक चोपड़ा कहते हैं we are self-hater that is why we are enjoying we are experiencing the disease and disasters क्योंकि हम खुछ से नफरत करने लगते हैं हमें खुदी की इमेज अच्छी नहीं लगती एक तरफ रख देते हैं मेरी बात को गोर से सुनिएगा अगर आपकी इमेज और बाकी इमेज में फर्क आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपका सबकुशिस ही आपकी इमेज को वहां नहीं रखता जहां पर उसने रिच लोगों की इमेज को रखा हुआ है यानि के मैं अपने ही माइंड में उस जगे पर प्लेस नहीं हूँ जहां पर रिच लोग रहते हैं यानि के मेरे अपने ही घर में उस जगे पर बैठा ही नहीं हूँ जहां पर रिच लोग बैठे हुए this is the biggest problem आज मैंने कहाता ना मैं आपको एक self image की gift दे रहा हूँ आपको लोगों ने दी होगी कितने की gift दी होगी मुझे मालूम है जाज़ाद है आपको एक car दे दी होगी किसी ने gift 10-15-20 लाग की और होगा तो किसी ने आपको एक मकान दे दिया होगा लेकिन मैं आज आपको life की gift दे रहा हूँ लीजेगा मैं आपकी self image बना रहा हूँ और यही self image मैं अभी 5-6 तरीके से बनवा दूँगा ताकि आप खूब enjoy करिएगा और आपको लगे के free class में अगर इतना मिल सकता है जो दो दिन की workshop के बराबर हो तो फिर मेरे साथ 14 दिन बिताईएगा online और आपकी life का पूरा का पूरा scenario मैं बदलने कर दिखाऊंगा guarantee के साथ और यह guarantee fail हो गई तो मैं आपको यह कहूंगा कोई बात नहीं यह guarantee card आप ले लिजेगा शुरू करते हैं friends कंदे सीधे करेंगे अब आप और अब सिर्फ मुझे 90 सेगंड देंगे आप वाइदा हैं तियार हैं कंदे सीधे करिए आँखों को सिर्फ बंद कर लिजेगा सांसों को नॉर्मल करिएगा और imagine करिए कि आपके हाथ में divine remote control है और imagine करिएक रिक के remote control को आप यूज कर रहें बटन दबा दबा कर और जो रिच लोग हैं झीरे धिरे imagine करिए कि हिसी सेंटर में इमेज्ण करिए, तोड़ों सो को आप left में हटा और फोड़े लोगों को आप राइट में अटा रहे हैं और बीच में जगे बना रहे हैं इमेजिन करेंगे सिर्फ इमेजिनरी एडमी खेलिए मानूं आप एक इमेजिन आर्टिस्थ हैं जैसे एक art director होता है imagine करिए इन सब की picture में आपने दीरे दीरे इनको बीच में अटा दिया या हटते जा रहे हैं क्योंकि ये जानते हैं कोई special आदमी की जगे बनानी है इस जगे को बनाई अपने mental screen पर और imagine करिए के पीछे universe ने खूब सरा बड़ी हसा music शुरू कर दिया है हवा बहने लगी है cloud I mean आप यह समझे के पूरी तरह से lightning शुरू हो गई है music चल पराई universe में और जो जगे बनी हुई है imagine करिए के पूरे की सब rich लोग दीरे दीरे इननोंने clap करना शुरू कर दिया है के इनके बीच में कोन आ रहा है और दीरे से अब अपनी image को आते हुए देखेगा in a beautiful dress with a glowing face, sparkling eyes, चलने का धंग, खूशुरा shoes, dress, jewelry, smile and place yourself in the center of this group and feel the magical hair rising experience now और इस picture को अगले 40 second तक बनाए रखेगा imagine करिये तालियों के गड़गाफ शुरू हो गई है अपने चेरे को अस्ते वे देखेगा imagine करियेगा your image is just like the image of the rich people और imagine करियेगा background सब एक ही तसा and become the part of it now imagine करिये they are shaking hands with you they are accepting they are hugging and you become the part of it feel this joy और इस picture को अब आपनी frontal lobe पर लाएंगे माथे के उपर देखेंगे लंबा सा सास लेंगे imagine करिये के सास लेते हुए आप अपनी पूरी energy को माथे पर एक कटा कर रहे हो frontal lobe पर eyebrows के उपर और यहाँ पर उस image को इस energy में देखेंगे और feel करेंगे sensation माथे पर imagine करियेगा अपनी image को खूब सुरत तरीके से इन लोगों के बीच में बनते हुए imagine करिये these people are making deals with you they are inviting you in their offices इनके साथ पैसे एक आदान परदान पार्टी गोमना फिरना इनके साथ बात करिये feel करिये इन आवाजों को और imagine करिये कि खूब सूरत जो feelings चल रही है इनको एक color देकर पूरी body में घुमाईए feelings को color के साथ keep enjoying एक gratitude को रखेगा और हलका सा smile लाईए चेहरे पर माथे के एक लंबा सांस लेते हुए एक बार फिर energy को पूरी body के energy को माथे पर लाईएगा दोनो eyebrows के उपर और इस image को एक बार finally पढ़िया सी light दे कर ask your mind अपने subconscious से कहिए keep those images light for me इन images को हमेशा मेरे लिए जिन्दा रखें और imagine करें कि आपके दोनों कानों के उपर जो temporal lobe होती है जहां पर आवाज निकलती है दोनों कानों के उपर से mind के उपर से एक आवाज आ रही है yes we shall keep हाँ हम रखेंगे खुब्सूरत से इन पर लोग को enjoy करते हुए अब आप अपनी आँखे को लिए look around चारों तरफ देख लिजेगा इस exercise को आप पांस साथ बार और कर लिजेगा दस बाराग बार कर लिजेगा और अगर अगर आपने बीसिक किस दिन कर ली तो आपकी life completely बदलने जा रही है यहाँ से आपका आर एस फेक्टर रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम पूरी तरह से transform हो चुका है frontal lobe sensitize हो रही है frontal lobe का sensitization सबसे important है इसे हम तीसरा नेत्र भी कहते है crown चक्रा भी यहीं पर होता है याद रखेगा यह बहुत मुश्किल से sensitize हो जाता है होता है लेकिन अगर आपने sensitize करने कि आज टेक्निक सीख ली जो मैं आगे भी सिखाऊंगा तो बस यह चीज़ आपकी life की reality बनने जा रही है आज आपका कमून फिडेंसी बदल गया अभी मैं यह नहीं पूछूँगा आपको कैसा लगा वो समय आने दो अभी तो gift लेते रहिएगा अभी तक मैंने आपको दो टेक्निक बता दी है आपकी self image को मैंने महाँ place कर दिया है जहां पर आपने rich logo की गया है लेकिन खुद सोचिएगा अगर आपको अपनी health की self image बनानी हो तो मैं क्या करूँगा आपका सवाल होगा क्योंकि अगर आज आप बिमार हैं और मैं wellness के उपर इंडिया में सबसे ज़्यादा काम करता हूँ world में ही समझजिएगा तो क्योंकि पूरे विदेश विदेश के लोग जो भी हिंदी जानते हैं वो सब मेरे पास ही जो एन करते हैं तो मैं अभी आपकी health की भी self image बनवा देता हूँ फिर मैं आपके एक दो और बनवा दूँगा blessings की भी शुरू का और फिर मैं आपको एक नया belief system दूँगा rich logo का जो मैंने बताया आपके से अब मुझे सुनते रहिएगा notes बना रहे तो बना लीजेगा लेकिन अब बनाने की जुरत ने क्योंगी आप एक्सपर्ट बनते जा रहे हैं कंदेश यह दे करिएगा फ्रेंट्स सिर्फ सुन लीजेगा आखे भी मनमत करिएगा अब आपको क्या करना है अब आप अपने उन समय में जाएंगे जब आप हेल्दी रहा आपका माइंड आपकी प्रेजेंट की इमेज को जिसमें बिमार हैं आप उस जगह पर प्लेस कर देगा जहां पर आपकी सारी हेल्थ की इमेज है और इस इमेज को भी वो हेल्दी बना देगा जब जब आपको सफल तामिली है या उन सफल लोगों के बीच में देखिएगा जो सफल जिनको आप सफल मानते हैं जब भी आप अपने आपको बलेस्ट फिल कराना चाहें तो उन मॉमेंट में जाएगा जब जब आप बलेस्ट फिल किये हैं और उन इमेज को याद करेगा उन समय को याद करेगा उन इवेंट्स को याद करेगा लाइफ में और आज की इमेज को लाकर महां खड़ा कर दीजेगा उसे लाइफ बना दीजेगा और फिर आपका माइंड आपको उसी तरह से ट्रीट करेगा याद रखेगा आपकी लाइफ में कोई डिजीज नहीं है या क्योंकि उसने आपको जेके पर नहीं रखाऊ है जहां उसे तुमने रखना चाहिए था उसको और उसमें उसकी कोई गलती निए क्योंकि आपने उसको चलाना नहीं सीखा है अगर आप अपने बच्चों की एल्प करना चाहतें कितने लोग करना चाहते हैं लिखेगा मत भी कर रहें तो जाये किसी स्कॉल में कहिए कि मैं आपके बच्चों को एक ऐसा मैसेज देना चाहता हूं जो उनकी लाइब बदल जाएगी और उन बच्चों को लाइए जो नहीं पढ़ने में अच्छे हैं उनकी सिर्फ मैं सेल्फ इमेज बदलूगा पिगमेलियन ऑफ दा क्ला चार-पांश टोपर की बाप बताओ जो सबसे च्छे बच्चे बहाने तो वो कहेंगा एक संदीप है एक स्वेता है एक राजू है एक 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 विकास है इस तरह से उनसे कहा कि इनको देखो और इनके बीच में जखें बनाओ और अपने आपको प्लेस करो अगर बापको कर देख हाए अपको बीच में अजये इनके साथ बाते करो और इमेजन करो कि जो रिपोर्ट काद इनका रहा है उससे बेतर तुम्हारा राए उस समय कहना है हम क्या करो कि तूम उससे ज्यादे कर रहे हो और बच्चे के बढ़ा रहे हैं किसला कर नहीं हूं परियाद रखि MAVMUSION करना है नहीं तो 20 प्रेटल लोब भरी पढ़ी है लोगों केई हो जाते हैं कान जिसी वो बात सुनते हैं करते हैं किभी आपने लोब यहां पर होती है जिन में आवाज यह ब रही होती है और अपने भूल लोब यहां पर होती है एक आपको के उपर इसलिए आपके आँके कभी left जाते हैं कभी राइट जब आप बाते करते हैं, यह NLP में सब पढ़ाओंगा और मैं आप होगी यह यह भी ठीक हाँ जी आप अपने बच्चे के शल्व भी मेज बदने लोगेे हा जी कि आप अपने एक बिली बदल जाए आपके बच्चे का और आपका बच्चा करोड़ पती बन जाए अजार दोजार लोगों को नोकरी दे दे तो आप इसे पच्छे जार की वक्षोप मत मानिएगा मैंने एक आदमी को जब कॉंसलिंग दी थी उसने कहा था कि क्या आप जानते हैं तो आपन उसका यह कहना था जिसकी वर्थ उस टाइम चोबीस जार करोड़ ती मार्केट कैप जिसको कहते हैं मैं सेंग्ट वारी सेंपल लेकिन मैं एक बिलीफ और बदलने जा रहा हूं एक बिलीफ और बदलियेगा और फिसके बाद मैं फिर रामदेव के बिलीफ सिखाता हूं अगर आप चाहते हैं कि आप अपने जीवन को सचमुच में रख खुबसूरत बना सकते हैं उतना खुबसूरत कि जैसे मानों गोल्ड में से खुश्बू आ गई हो आप गोल्ड है मैं जानता हूं लेकिन मैं आपको एक बाद बताओं मेरे मेंटोर कहा करते थे राम सोना त मज़ा तो तब है कि तुम ऐसा सोना बनो जिसमें से खुश्बू आए तो मैं आप से कह रहा हूं बिकम दा गोल्ड विद फ्रेग्रेंस आप ऐसा सोना बनिये जिसमें से खुश्बू आए और दिल पर हाथ रखके कहिए एक बार रख दीजे मेरे कहने से चुप चाप और दिल से कहिए येस आई डिजर्व इट मैं सच मुझ में बनने के लिए तैयार हूं और मैं डिजर्व भी करता हूं कहके देखेगा एक बार और इमेजिन करिए कि वो सैल जो है ना आपकी आई एसी वो इस समय आशू बार रही हैं खुशी से कि उनका जो फादर यानका जो क जो आज आप दे रहे हैं आपके हार्ट को ऐसा लगेगा उसने सारा का सारा कोलेस्ट्रोली घोल के रख दिया बगा दिया उसने वहां से ऐसा लगेगा कि वो नाच रहा हूं शुरू करता हूं एक और टेक्निक इसमाइल दीजेगा चेहरे पर एक अब वही लोग मेरे साथ रुक रहे हैं जो लाइफ को एक नए लिविल पर ले जाना चाहते हैं मैं जानता हूं मैं जानता हूं आप लोगों को मैं मुबारक बात देता हूं कि इस समय आप मुझे सुन रहे हैं इस समय जो लोग सुन रहे हैं वो इसलिए मुबारक के पात रहे हैं क्योंकि उनके यह है कि यह नहीं चाहिए वी वांट सम्मिजरेबल तिंग्स बट्यू वांट गोल्ड विद फ्रेग्रेंश चलिए शुरू करता हूं एक और आपको देता हूं कंदे सीधे करके इमेजन करिए कि आपके सामने एक हजार लोग बैठे हुए हैं और आप उन्हें जोर से अपना नाम बता रहे हैं my name is for example मेरा नाम है राम वर्मा तो मैं आखे बंद करके कह रहा हूं सुन रहा हूं मानो मेरे सामने अजारों लोग बैठे हैं my name is राम वर्मा या मेरा नाम है राम वर्मा हिंदी में उर्दू में जो भी आपका बोलना है और imagine करिए कि 5-7 बार इस आवाज को बोल रहे हैं आ सर के उपर से के स्पीशे से माते के सामने से या चाती से कहां से यह आवाज आ रही है my name is इसकी टोनलिटी क्या है इसमें कॉन्फिदेंस का लेवल क्या है इसकी स्पीड क्या है और इसे जो कह रहा है वो मेरा ही फोटो लग रहा है मुझे उसका कॉन्फिदेंस लेवल क्या डूंढ ये से कोई बात नीयव आखते खोलिए और एक बार फिर इस बारा आपको जूटा नाम बोलेंगे इस बार मैं बूलों गार मैरा peł नाम संदीप कुमार नहीं है ना निक नेम है ना किसी भी तरह का, तो मैं जूट बोलूँगा, तो एक बार आखे बंद करिए, और इस बार जूट बोलिये कोई, माइने भी जूटा नाम, पांस साथ बार बोलिये, फिर असली बोलिये, फिर नकली बोलिये, जूटा बोलिये, फिर सचवाला नाम बोलिये, पिर जूटा बोलिए और देखेगा इन दोनों साउंड में डीपली अब अपने माइंड को एनलाईज करिए कि आपके माइंड ने कितने डिफरेंस दे रखे हैं दोना आवाजों में become a watcher now become a watcher now एक watchman बनिए कि इन दोनों में क्या क्या फर्क है ये जो सच वली आवाज है my name जो सच नाम है वो कहाँ से आ रही है चुट वाली कहां आ रही है उसकी direction किदर को है उसकी टॉन क्या है इसकी token क्या है इसका believe क्या है जो भी है आंके खोलिए कितने डिफ्रेंस नजार आए मैं बदाता हूं पहला डिफ्रेंस लोकेशन का येस और नो दूसरा डिफ्रेंस आएगा टॉन का बिलीफ सिस्टम का ओंफिडेंस का लेकिन सबसे इंपोर्टेंट है टॉन का और लोकेशन का इसे नोट कर लिजेगा और आज आप अपने किसी कि आदमी को कॉंसल कर दीजेगा एक चोटी से मुझे बीस लाग रुपे मिले ते उसी आदमी से आदा घंटे की कॉंसलिंग ते ट्वेंटी लेक रुपीज आई वास गिविन मैंने उसे बताया नहीं तो मैंने का जो भी आपको लगता है दे देना इसे ट्वेंटी काफी नहींगे आई सट्वेंटी ताउजन कहेंगे बट वैनने इसए ट्वेंटी लेकिट वाज मैजिक रहा हूं अधीवेट मैं बाप को इसका मैजिक सिका रहा हूँ जहां पर आपका सच पड़ा है वहां पर बहुत सारे सच डालो और जहां पर आपका जूट डला है वहां पर बहुत सारे जूट डालो आपके मतलब मतलब क्या है त्यान से सुनते रहीएगा work with मेरा नाम मुझे सुना ही देता है यहां से निकलता है मैं ज़राम वर्मा ऐसी आवाज जाती है और मैं यहां पर क्या डालता हूं पता है रहाण है नहीं ज़राम वर्मा और यहां पर एंड लगाएंगे और अगला सेंटेंस बढ़िया सा बोलेंगे and my BP is 120 by 80. My name is Ram Verma. उसी आवाज में मैं अंदर सुन रहा हूं. अंदर ये अंदर वो ही आवाज आगे बढ़ रही है. And I am becoming healthy energetic young. My name is Ram Verma and my weight is becoming 74. My name is Ram Verma and I am becoming money magnate. My name is Ram Verma and I am enjoying good education or enjoying mathematics well. अगर आपका बच्चा mathematics में नहीं कर रहा है तो. उसे डर लगता है कि वह मैथ से डरता है, एक्जाम से डरता है, उसे ये करवा देना आज. और देखना आपका बच्चा कितनी देर तक आपके साथ बैठना चाहता है. आप कहते हैं सर अमारी बात में सुनता, इसलिए नहीं सुनता, क्योंकि हमारे पास कई बच्चों को सुनाने के मतलब की कोई चीज है नहीं. आज करके देखेगा आपके बच्चे आपसे दूर हटेंगे नहीं. हटेंगे ही नहीं. वो कहेंगे मम्मी पापा एक बार और कराओना प्लेस. मेरी आवाज के लिए रारी है. और जो उसका जूट है, मान लेते हैं, मुझे डॉक्टर ने कहा था, क्या ये माइग्रेन नहीं जाएगा. ठीक है ना, तुम खड़े नहीं हो पाओगे. और मैंने इस आवाज का कहा सुना, तुम खड़े नहीं हो पाओगे. किस आदमी की आवाज में? उसी डॉक्टर के आवाज में. मैं डॉक्टर का नाम नहीं लूँगा, इसे वेरी बिग डॉक्टर इंवेस्टर न यूपी. वेरी बिग इनेशनल फेम के हैं, उस समय, उनने अवसे सताइस साल पहले, मैं एकदम से उनकी आवाज कहा सुना हो, राम तुम खड़े नहीं हो पाओगे, तुम्हें ग्रियोमेटर अर्थराइट होगे, और माइग्रियन जाता है, दमा दम के साथ जाता है, मैंने यहां ड जारे जूट डाल दी हमने, यतने भी आपके सच बना रखे ना, आपने गलत जनरलाइज जो सच बना रखे, उन्हें कहां पर प्लेस कर दो, जूट पर, तो आपका माइंड क्या मानेगा, उनको जूट, क्योंकि उसका जूट का अलग कमपार्टमेंट है, और उसका सच का क खड़ाय कर लें, आप एक बिजनिसमेंन हो सकते हैं, हो सकता है, आप एक किर्केटर हो, इस समय मेरे सामने बैटे गो, I can re-establish me and I am re-establishing myself, और I can re-establish or rehabilitate myself, or I can stand up once again, इस आवाज को कहा सुनना है, जहां पर आपकी रियल आवाज आरे हैं, और जहां पर जोटा सेंटेज आर लोगों ने तुम्हारे बाएं का यू कांट टुई इट तुमकर कुछ में हों तुम तो इर्रेसपोंसिब्वे vont यप नहीं जाती तुम्हें यह विमारी हो गयी हैं इन्हें सबको जूट बना दो और आपके माइड को पता सच का मैं सच बताऊं आपको लोग कहानी सुना देता हूं मिश्टर राइट की मिश्टर राइट की उन्निस तो इमीन बावन में 45-46 साल ये मिश्टर राइट को फोर्थ स्टेज का कैंसर था संतरों से बड़े लंप उसके गाहा जांगों में गर्दन में और बाहों भगलों में निकले हुए थे अचानक पढ़ लिया उसने के क्रेव जोन नाम का इंजेक्शन आया है वो डॉक्टर के पास गया किसाब मुझे लगा दो डॉक्टर ने क्या तुम्हारे लिए नहीं बनाई है यह उनके लिए है जिनका कैंसर अभी शुरू हुआ है तुम्हारा तो द महीने के बाद वह बिल्कुल ठीक था दस महीने बाद एक रिपोर्ट हो रहा गई करेव जोन बेकार है आप यकीन नहीं करेंगे जैसे उसने रिपोर्ट पड़ी चार घंटे के अंदर उसका वही कैंसर दुबारा बन गया पहली स्टेज का नहीं दूसरी का नहीं तीसरी का तो वो काम कर रहा है और अच्छी बात है एक इंजेक्शन मेरे पार रखा है और डॉक्टर अंदर गया और उसने पानी भरा और लगा दिया यह कहकर कि असली है और तीसरे दिन फिर उसका कैंसर ठीक हो गया और उसके बात उसने अपनी लाइफ को जिया लेकिन 1954 में जब क्रेवियो जोन को वापस ले लिया गया मार्किट से तो उसने खबर पढ़ ली कि क्रेवियो जोन मिट्टी के लावा कुछ नहीं है और यह कभी इफेक्टिव था ही नहीं उसका दिल तूट गया उसी दिन उस कर लो यकीन कर लो कि तुम्हारा माइंड 120 85 कर देगा तुम्हारा बेपी और तुम्हारा वेट भी ठीक कर देगा तो यह हो जागा आप चिंता नहीं करें और अगर आप इंट्रेस्टिड हैं तो मैं आपकी हल्प करने के लिए तैयार हो और अब मैं आपको उफर कर रहा नहीं वक्षो जितने लोग मेरे साथ आगे जुड़ना चाहते हैं यहां से हम कंटीनियू करेंगे जितने लोग यह कहते हैं कि नहीं मैं यहीं तक देखना चाहता था मेरी लाइफ जो भी चल लिए वही ठीक है मैं आपको से लिट करता हूं मैं आपको रिस्पेक्ट करता ह है जहां से मैं उनको बताता हूं कि कैसे पैसा कमाना है करोड़ों लोगों को आपकी स्किल की जुड़त है अगर आप एक हाउस वाइफ है या एक यूथ है या रिटार्ड परसन है या फिर एक नया करियर पहले लिए चुरू करना चाहते हैं यू कें डू इट बी विद मी आख जिंद्ध्य में रेस्पौंड करने के दो ही तरीके हैं एक तो यह है कि जिंद्की जीसे चल ले चलने दो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ हमरी हुई मचली पानी में हमेशा नदी के बहाव के साथ बैعتी ऑगए लेकिन जिन्दा उसके उल्टा बैती है और मज़ा लेती दोसी सिच्विशन यह है कि नहीं आज मैं मुझे मौका मिला है शायद ये वेबिनार शायद मिश्टर वर्मा जिसके रिव्यूज मैं देख सकता हूं इसी वक्त जिसके बारे में मैं गूगल या मैं यूट्यूब पर देख सकता हूं मुझे एक चीज ओफर कर रहा है तो चल ओवर फाइवंड़ पेपेल आरे स्टिल देए मैं आपको मुबारक बात देता हूं और मैं यहां से एक कंप्लीट ब्लूप्रिंट दे रहा हूं आपकी लाइफ के रिजल्ट आए ताकि और यहां पर मैं आपको एक प्रोग्रेम दे रहा हूं इसका नाम एनलपी इनलपी नोट ओनली इंडिया ब्योंड इंडिया ओल्सों मैं आपको दे रहा हूंगा 38 घंटेों की ओनलाइन लेकिन बिल्कुल लाइव वक्शॉप रिकॉड़िट नहीं बहुत सारे लोग रिकॉड़िट दे रहे हैं इनका कोई मीनिंग नहीं उठता मैं आपको लाइव दे रहा हूं यह कंप्लीट होगी 14 दिनों में यह मेरे द्वारा डिलीवर होगी सिंपल हिंदी में होगी बॉलीवूड लैंग्विज जिसके कहते हैं यह किलास इस सोलह अगस्ट से 29 अगस्ट तक 14 दिन पूरे हो जाएंगे दोनों डेट इंक्लूड़िड हैं में वीक डे कोफी ओफी ले लेंगे ब्रेक में पांच मिनट का ब्रेक भी मिलेगा और 10.30 पर यह खतम हो जाएगी यह 10.45 तक लेगन संडे को यह किलास 6-7 घंटे चलेगी ब्रेक्स के साथ हर एक सेशन के बाद आपको चाय का लंच का चाय का लांच का थोड़ा आरायम करने का ब्रेक म को डेवलब करेंगे इन टेक्निक्स के द्वारा जैसी मैंने आपको कराई है अभी आपका सवाल होगा ना कुछ लोगों का कि रामदेव वाली टेक्निक रहे नहीं रही है मुझे मालूम है अभी मुझे थोड़ा सा रख रहें दो क्योंकि वो टेक्निक ऐसी है जिस पर लोगों को मिलनी चाहिए जो डिजर्व करते हैं अगर आप मेरे साथ जूड़ रहे हैं पांस मिनिट बाद मैं आपको महिंदर सिंग दोनी का एक प्रोग्रेम बताओंगा माइंड का उसे आप ले सकते हैं एक बिलिप बताओंगा दो या तीन बिलिप बताओंगा अमिता बच्चन के दो या तीन बताओंगा आपको रामदेव के और ये बिलिप आपको कहीं नहीं मिलेंगे किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे और आप कहेंगे कि येस पकड़ लिया सर मैंने अब मैं कहां गड़बड कर रहा है था तो मैं योगा सिखाऊंगा नहीं तो क्या मैं सिखाऊंगा नहीं तो मैं किर्केट सिखाऊंगा नहीं मैं उनके माइंड की सकसस पैटरन सिखाऊंगा एंड ओनली आइकन डूइट फॉर यू ठीक है ना लेकिन पहले बतानाता हूं कि जो टोपिक होंगे वो मैंटल स्टेट कैसे कि लिए करें जो आप चाहते हैं आप अ यूर लर्निंग केंड चेंज यूर डियन ने गॉल ट्रांसफोर्मिशन सिखाऊंगा आपको आपको रैपो बनाना सिखाऊंगा लोगों के साथ लोगों का परपज ढूंडना सिखाऊंगा आपके बैट ट्रीगर हैं खाने के लड़ाई के गुस्चे के पैनिक अटेक के यह सारे हटाना सिखाऊंगा अगर आपके पास को ट्रीयुट ट्रakingट्व पैटरन है वो रठाने सिखाऊंगा इन ही टोपिक्स में मैं सिखाऊंगा कैसे आप अपने रिष्टों 커피 ठीक करें कैसे अपने इंटरनल आपके पास कंफिलिक्स चल रहे हैं उनको रिजॉल्व करें ये काम करूं ना करूं आप आप डिस्जन ही ने ले पा रहे हैं कैसे सफल आदमी की मॉडलिंग करूं उसमें से एक पार्ट अभी करूं कर रहा हूँ है अभी हिपनोटिक लेंगवेज के द्वारा मैं क जो भी करते हैं वो क्यों कर रहे हैं मैं कैसे समझू और हाँ अगर कोई आदमी वीजवल है तो मैं उसके साथ कैसे बोलू उसकी आंके लेफ्ट जा रही है ओपर या राइट डाउन जा रही है तो मैं कैसे पकड़ू कि या आदमी वीजवल है कि काइने स्टेटिक है वो अ माइंड की सिंबोलिक पावर कैसे बढ़े पैसे के लिए सकस के लिए लव और लाइफ के लिए और मैं कैसे अपने मैंटल बडन को अठाऊं यह सारे बेनेफिट इन 14 दिनों में मैं दे रहा हूंगा पूरा कोर्स 17 टोपिक का आपके पास होगा टेकनीक 17 से ज्यादा होंगी क बहुत सिंपिल अंदाज में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कौन सी टेकनीक कहां लगानी है और कैसे कॉंसलिंग शुरू करके खतम करके पैसा भी कमाना है शुरू करते हैं तो असा आगे इतना ही नहीं इसी टेकनीक में इसी सेशन में मैं बताऊंगा कि कैसे आप चैल्ल का, किसी की मोथ का, डिप्रेसन है, एडिक्शन है, OCD है कि बार-बार एक ही थोट को आप लेकर रात बार प्रिशान होते रहते हैं, हो सकता है अपके पास बहुत सारे फोबियाज हो, पानी का, डर हो, लिफ्ट का, सिनेक का, लिजार्ड का, कोक्रोज का, एनिमल्स का, डार्कनेस का, हवा में उड़ने का, पब्लिक स्पीकिंग का, किसी का प्यार खोने का, और मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे हील करें अपनी इम्यूनिटी को, याद रखेगा, इम्यूनिटी कभी आपके खाने से नहीं बढ़ती, आपकी वीज्विलाइशन से बढ़ती है, और हाँ, एक चीज़ और भी दे रहा हूंगा, इनी चोदा दिनों में मैं कई बार आपसे परसनली बात करूँगा, इन चोदा दिनों में मैं आपको दिन में एक नंबर करेंगे, और मैं आपको पूरा उसमें परसनल हेल्प दूँगा, आपके परिवार में कोई इशू है, आप में साथ शेयर करना चाहते हैं कि मैं कैसे हेल्प करूँ आपकी बच्चोंगी, यह मैं कर रहा हूंगी, एक बार आप साइन अप कर लेते हैं इसको, तो आप लाइ सारे ट्रेनर काम कर रहे हैं इंडिया में, यू नेम एनी ट्रेनर जो भी अच्छा कर रहे हैं, और यू विल फाइंड ही इस माई स्टुडेंट, यूट्यूब पर जितने भी लोग एनलपी की बात कर रहे हैं, 95% सब को सिखाने का मुझे मोगा मिला है, मुझे गर्व के सा से 29 दिन का कोर्स करते हैं तो, यानि कि आपने ओनलाइन का पैसा दिया और ओफलाइन फिरी मिल जाएगी आपको, बोनस में, सिर्फ होटल का खर्चा देना होगा, उसकी फीस समना ही लेंगे, होटल का खर्चा प्लस जो भी एड्मिन चार्जिस हैं, थोड़े बहुत मागे वो देना पड़ेगा, बहुत सारे मैं आपको बोनस भी दे रहा हूँ, पूरी की पूरी NLP हिंदी और इंग्लिश में, दोनों में आपको, आपके पाल लिंक होगा, जिसमें मेरी रिकोर्डिड पूरी वो होगी, पहले से रिकोर्डिड हैं वो, ये लाइब प्रोग्राम ह मैं आपको वेलनेस इंप्रिंटिंग मास्ट्री भी दोंगा 11800 भी, मैं आपको मेडिटेशन की पूरी अपनी आवाज मेडिटेशन दोंगा, ये एक्सेसाइज दोंगा, मैं आपको डिजिटल मार्केटिंग भी पूरी सिखाँगा, ये सब लिंक मिलेंगे आपको, और ये आंसर आपको मिलते रहेंगे इनकी टोटल वैल्लियू अगर हम देखें वैल्लियू वर्थ जो है वह वन लेक फिफ्टी फॉर ताउजन सिक्संड़ सेवेंटी टू की है लेकिन आज यह आपको इतना पे नहीं करना है कितना पे करना है मैं आप आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि यह जो चीजें मिलती हैं अब तक मिलती जा रही है अब तक जब तक हमने यह वक्षोप करी हैं ओफ-लाइन यह फीस थर्टी फाइक तॉजन प्लस जीएस्टी कोटी वन ताउजन सेवनड़ सेवनड़ सेवनटी टू जिसमें वर्थ है वन लेक्टी फॉर ताउजन सिक्सेवनड़ सेवनटी टू लेकिन आज का स्पेशल ओफर है और इस ओफर से पहले मैं आपको राम देव अमिताब बच्चन और दिन महिंदर सिंग धोनी और भी मे है वो मैं आपको वक्षोप में दे दूँगा इविन मोदी जी को भी माइंड को आपको खोल के बताऊंगे और यहां से आपको इसको मोडलिंग और सक्सेस्फल पीपल कहते हैं इन में से मैंने कुछी जो को मोडल किया हुआ है आप भी कर लीजेगा करना चाहेंगे मैं दे तैंक यूवेरी मच यह बहुत दितेष से आपके नाम आ रहे हैं तो मैं पढ़नी पाऊंगा बोल नहीं पाऊंगा पढ़ तो सब को रहा हूं तैंक यूवेरी मच अब आप मैजिक सुनिएगा चलिए आपके कहने का पोचने का तरीका इतना खुबसूरत है कि मैं आपको म कोई भी चीज नोट करने का होना चाहिए अगर नोट करने का होगा तो यह बिलीफ आपके जीवन को बदल सकता है और इन में से मेरे बिलीफ को मैंने कई बिलीफ को ले रखा और सभी बात तो यह है यह किसी किताब में भी नहीं मिलेगा तुम कहीं भी ढूंड लेना यह मेरे एक खोजी माइंड है मैं हर एक चीज को खोजता रहता हूं कि मैं यहां से क्या ले सकता हूं क्योंकि मैं बहुत study करके यहां पर आया हूं 700 किताबों से ज्यादे मेरे पास पड़ी हुई हैं और हर रोज में तीन गंटे पड़ता हूं तो इतना बड़ा भंडर आपक कर ले और मैं आपको बता दूँ है ही कर ना तो पहले बताते हैं चलिए रामदेव रामदेव का पहला बिलीफ जिससे उसको सफलता मिलिये और वह बिलीफ जिस जिस आदमे ने भी ले लिया है वह आगए successful होता जा रहा है और यह रामदेव का भी नहीं है वह बिलीफ वू है वी लावड इंड बी कंसिस्टेंट 16 गा से बोली आपने बारे में अपने कॉंसेप्ट के बारे में और बी कंसिटेंट लगातार बोलते रही है लोग यकीन कर लेंगे इस नाक से साथ लो इससे चोड़ो सब ठीक हो जाएगा सब ठीक हो जाएगा और लोगों पर यकीन बांदिये छेला गाउं में साखाएं चल रही है उनकी अपनी उन्होंने अपना बोर्ड बनवा लिया अपना एजूकेशन बोर्ड ले लिया यह पावर होती एक एक अदमी की जो एक छोटी से गांव से आई है पहला रूल लिजेगा बी लाउड बी कंसिटैंट आपके पास अगर कोई कंपनी आपका कोई प्रोड़क्ट है आपका कोईखाना है जिसे बेस रहे हो आपका कोई आइडिया पी लाउड बीकंसिटैंट और यह दुनया टक से आप पर यकिन करना शुरू कर देगी दूसरा लीजेगा राम देव का फिर मैं आपको ओफर कर रहा हूं मेरे साथ जूड़ने का दूसरा लीजेगा राम देव का आलवेस चैलेंज दा माई टेस्ट हमेशा सबसे पावरफुल आदमी को चैलेंज करो यह नहीं लिवर तो कु करो टोइलेट बस कर दिया माई टेस्ट को चैलेंज और वो जो सबसे शक्तिशाली है उसे आपने चैलेंज कर दिया वह या तो बोलेगा या नहीं बोलेगा बोलते ही आप बोल देंगे देखो डर गया आप नहीं बोला तो डर गया दो बिलिव दे दिये मैंने तीसरा भी देता हूं लिख लो इसको भी और तीसरा बिलीफ यह है फ्रेंड्स रामदेव का दस बिलीफ लिखवा दूँगा आपको जब मेरे साथ जुड़ोगे तीसरा लीजेगा लोगों से कनेक्ट करिए खूबसूरा सी सिंपिल लेंगवेज में तभी मास आपके पिछे आएगा और चौथा भी रिख लीजेगा यू कैन चेंज दा रूल्स ऑफ एवरिफिंग उसने एड़र्टीजमेंट के रूल बदल दिये जहां एक तरफ बड़े-बड़े स्टार को लेते हैं वो अपना चमन पराज लेके आते हैं पहले से कपड़ों में खड़ाओं में कर चैहिए उसके ना बस राम देव होना चाहिए है ना कि इसका मतलब कभी मत सोचेगा आप सपंधे घियां ऐहएं फीर दो देता हूं और दो देता हूं फिर अमिता ऐमीन अमंत्र चिंग दोनी के तीन बिरीफ देता हूं और अमिता बच्चन के पहला लिखिएगा मैं अमिता बच्चन यहां पर रहते हैं जू उपर मैं माई पर चार साल रहा हूं यू के उपर ही सिर्फ दो सो गजदूर और मैं अक्सर देखा करता था कि उनके घर के सामने संडे को लड़के लड़के खड़े हैं यंग और मैंने एक बिलीफ पा लिया लिखे इस बिलीफ को आप 80 साल की उमर में भी जवान दिलों की धड़कन बन सकते हैं और आपके अंगर रोंगटे खड़ा नहीं हुए तो कोई बात रही इस बात है और आप कह रहें सार आपकी उमर में पच्पन होगी सर अब क्या रखा लाइफ में आरे 80 साल की उमर में भी लोग आपके सामने सिगने लेने के लिए और आपके एक जलक लेने के लिए लड़के लड़के खड़े होंगे आप बात क्या कर रहे हो अब बन गया यह तो आपनी लिक लीजेगा के मिस्टर वर्मा आज मैं आपको शपत देता हूं कि एक सो बीस साल बाद का जो मेरी हमर का एक सो बीसवा साल है मैं से करके दुनिया को छोड़ूंगा या छोड़ूंगी लिख देना इस आच और पूरा होने जा रहा है कि लिखे अगला बिलीफ है मिताब बच्चन का यू कैन भी यंग एड़ ये जो फेट्टी आप उन्निस आप उन्नी आसी साल की उमर में भी यंग हो सकते हैं जबकि उसक बलट डिजीज इंक्लूइडिंग सम आई में लंग्स डिजीज लिवर डिजीज पेट का बीमार और वह आदमी आसी साल की उमर में यंग है तीसरा लिख लिजेगा यू कैन बी नंबर वन इन दा इंडुस्ट्री एड़ एज ऑफ एट्टी वेयर ओल यंग पीपिलार को डॉमिनेट करते हैं आप आसी साल की उमर में भी किंग है वांके बताइए अब तो आप नहीं कह सकते ना किसाब मेरी उमर निकल गई यह है पावर बिलीफ की और एक बार बिलीफ कर लिजेगा आज रात सपने में डाल कर देखिए अकल से आपको सारी बीमारिया दोड़ आप एक छोटे से शσιयर में कीटी की नोखे करते थे में और आप दुनिया में च्छा सकता है तो यॉर बैक ग्राउंड इज नट एक ओपर ग्राउंड लेना चाहते हिए यह मास्टर स्ट् में बस अगर रॉंग्टे खड़े नहीं हुए तो मुझे बड़ा दुख होगा क्योंकि मेरे रॉंग्टे बताने से पहले खड़े हो गए मैंदर सिंग दोनी का जो बिलीब बता रहा हूं लिखिएगा आप अंतिम बोल पर भी मैच जीत सकते हैं बाजी पलट सकते हैं यानि कि आप अंति एक बार आई जरूर लिखेगा अगर यह अच्छा लगा यहां तक वह लिखेंगे जिनको अच्छा लगा सच मुझ में अगर लगा तो फिर लिखेंगे जरूर नहीं लगा तो भंत लिक्के गा सिखाऊगे अपने बच्चों को यह जब बच्चा कह रहा है कि महमा मेरे से कुछ नहीं होगा बेटा महेंदर सिंग दोनी को देखा पहला यकीन कर ले अंतिम और में भी मैज जीता जाता है अभी बहुत कुछ है तेरे पास जब बैठ जाए आपका इसपाउस आकर घर पर अगरा एक पत्नी यार वो कह रहा है कि मुझसे कुछ नहीं हो पाएगा हम मर रहे हैं बिलकुल कुछ नहीं कर पाएगा बस कंदे पर हाथ रख देना तुम पत्नी हो अगर किसी कंदे बात रख के कह देना है कि अंतिम और अभी मोटिवेशनल स्पीश सुनने से क्या होगा एक सेंटेंस आपकी लाइफ को बदल देगा इतना सा करना है माई डियर फ्रेंड और आज का ओफर मैं आपको दे रहा हूं बी विद मी ना दोज वार इंट्रेस्टिड दोज वार कमिटिड हैर इस दा लेकिन उससे पहले आपक कि बीच में कोई नहीं रास्ता या तो अपके पास अल्टिमेट वैलनेस है या फिर वही निंद की गायाप हो गए है रिस्ते बिगड रहे हैं सब इन चीजों का सबका हिलाज है नलपी मैं मैं कह रहा हूं इससे भी जादे मिलेगा आपको जो चीज मैंने भी बताई नहीं इसलिए मैं आज आपको यह कोर्स दे रहा हूं एक लाग चाहसो बातर का नहीं है तो इससे जादे का इक तालीजार साथ सो बातर का भी नहीं है आज मैं आपको ओफर कर रहा हूं 85% डिसकाउंट दोज वार इंटेस्टेड नाव दे कें मेक दा डिसिजन राइट नाव 23,685 डिसकाउंट इंकलूडिंग टेक्सिस 23,600 इंकलूडिंग ओल टेक्सिस टेक्सिस में नहीं है इसमें है इंकलूडिंग अलग से नहीं लेंगे और हाँ यह 100% मनी बैक करेंटी के साथ है यानि कि आप जितनी चीजे मैंने आपको कराई हैं वो सारी मैं प्रूव करने जा रहा हूं यकीन आपको आई गया होगा रोंगते तो आपके कई बार खड़े हो चुके हैं यकीन तो कई बार आ चुका है लेकिन एक थोट अभी आ रहा होगा यार क्वेश्चन आंसर भी कर लेते हैं कर लो लेकिन कई लोगों ने डिसाइड कर लिया है मैं उनके लिए बताना चाहता हूं यह बनी बैक गरंटी है कि अगर आप पहले दो दिन पढ़कर यह कह रहें कि सर मज़ा नहीं आया आप मेरी टीम को कहेंगे या मुझे कहेंगे राम आयम आउट और एक घंट वो लिंक आ चुके हैं जिसको आप यूज करके 23,600 बस फाइनल फुल फाइनल कर सकते हैं और हमारी चुगी परसो वक्षोप है यह हमारा लास्ट वेबिनार है हमारे पास लिमिटेड सीट्स हैं मैं भी अपनी मस्ती के साथ पूरा इसको एंजोई करके आपको दे चुका आप यूज कर सकते हैं डेविट कार्ड, क्रेट कार्ड, रेंट वैंकिंग, यूपी आई और हाँ आप यूज कर सकते हैं पे टीम भी पे टीम और गूगल पे के लिए कुसम को फोन का इमका नंबर यूज करिएगा 987-3155-244 और अब जो लोग यहां पर इस्टार्ट मेकिंग पेमेंट और मैं अब से पांच मिनट के बाद क्वेश्चन आंसर खोल रहा हूं आसके अनिफिंग अबाओ इसकोर्स नोट पॉलिटिक्स नोट अबाओ रिलिजन पट आसक बाओ यूर इशूज आई विल बी आंसरी इससे पहले के यहां पर जो डबल फाइब डबल फॉर और डिटेल्स हैं मैं एक बार फिर याद दिला आता हूं अगस्त सोला से टेज ट्वंटीनाइन तक रात को से आट थर्टी टू टैन थर्टी बढ़िया टाइम है चोदा दिन के लिए मेरे साथ जुड़िएगा संडे को पूरा दिन छे साथ गं मेरे साथ शेयर करना चाते हैं तो वो नंबर आईडिया आपके पास होगी मनी बैग करण्टी लिख हुए नीचे आप यू कन टेक दा स्क्रिंशोट यू कन लिव आफ्टर टू डिज इफ यू डोंट लाइक और क्लेम यूर होल मनी होल मनी और तीन मिनिट बाद मैं आप क अगर आप एक रेलवे ट्रेक को देखें तो इस समानतर होता है परिलल होता है यतना दोनों लाइनों के बीच में यहाँ पर डिफरेंस है इतना ही डिफरेंस सो किलोमेटर दूर है इतना है जिंतकी आप ऐसे भी ले सकते हैं जैसी चल रही है चलती रहेगी लेकिन अगर सो होगा कि आप उसे मेजर नहीं कर सकते बिलकुल लाइफ में ऐसे होता है याद रखेगा यह पॉइंट वन डिग्री तो नहीं होगा बहुत बड़ी डिग्री दोंगा मैं सोला तारिक को जो वक्षोप हो रही है आपके फोबियाज की बात करूंगा मैनिया की बात करूंगा आ आपके माइंड के सारे कच्छे को नीकालने की बात होगी और फिर आपके माइंड में पॉजिटिव थोट डालने की बात होगी इसलिए मेक्ष़एंड डिश्टें डिफ्रेंस इन यूर लाइफ बाइकिंग अडि अडिसीजिजन और वो डिसन यह हैं के अब आपके पास कि लिए कुछ नहीं है. Either you are going to get the best of the best of this country's training programs. या तो आपको best मिलेगा. या फिर आप अपना पैसा वापस लेकर जाएंगे. So you don't have anything to lose. So nice of you. Keep enjoying. Thank you very much. अपना पैसा जाएंगे.